चलो चलो भाई स्टार्ट करो भाई, स्टार्ट करो भाई। छपरी छपरी बदनाम हुई डार्लिंग हमारे लिए।
क्या देख रहा है भाई, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, खींच के रखो मीटर, ढील मत दिया करो।
ये हार गया छपरी, औकात पता लग गई रोहित के आउट होते ही।
मैं नहीं मानता।
आज तो मेरे को समझ ही नहीं आ रहा गाना कौन सा लगाऊं। ऐसी फाड़ी है भाई, टेलरों ने पूरे हिंदुस्तान में मना कर दिया हम नहीं सिल पाएंगे। ये महेंद्र सिंह धोनी बनने गया था, bumrah की परफॉर्मेंस डन वही चाहिए थी, रोहित की परफॉर्मेंस डन वही चाहिए थी, और मुंबई इंडियंस की हार चाहिए थी। अब बताओ तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ है कि नहीं है। लाइक करो, सब्सक्राइब करो, मीटर खींच के रखो, ढील नहीं देनी है। आ जाओ फटाफट भाई लोगों। आ गया स्वाद, बन लिया महेंद्र सिंह धोनी। दो दो बैटों से बाहर प्रैक्टिस चल रही है। इसको लग रहा था जाऊंगा, एक छक्का चाहिएगा वो मार के हीरो बन के हाथ मिला के फोटो खिंचा के पूरी क्राउड को चुप करा के आ जाऊंगा। मर्द होता ना मर्द, सामने से लड़ाई लड़ता। जब टिम डेविड आया उस टाइम पे 25 पे 40 चाहिए था भाई लोगों, 25 पे 40। मर्द का बच्चा होता ना तो आके लड़ाई लड़ता और कहता कि मैं यहां से मैच जिताऊंगा। भाई लोगों ये आदमी डर गया था। 25 बॉल में 40 चाहिए था जब टिम डेविड को अंदर भेजा गया। क्या आप लोग मानते हैं ये डर गया था? इसको पता था मैंने 4-5 बॉलें लेनी है और ये मैच मेरे गले पड़ जाएगा। ये जानबूझ के पीछे बैक स्टेप ले गया, बैक स्टेप ले गया ये। इसको ये था टिम डेविड को भेजता हूं, ये टुल्ला चार पांच दो चार छक्के मारेगा, उसके बाद ये आउट हो जाएगा, तो आखिरी ओवर में 4 चाहिए होंगे या 2 ओवरों में 10 चाहिए होंगे, फिर मैं जाऊंगा और मलाई नोचूंगा। भाई लोगों मैं आपको डे वन से कह रहा हूं, भाई लोगों डे वन से कह रहा हूं मैं आप लोगों को, जो आदमी अपने काम के लिए ईमानदार नहीं है, जिस आदमी का नेचर है कि मैं सिर्फ मलाई मलाई नोचूंगा, उसके साथ भगवान जो आज ये भगवान की मार है भाई लोगों। मुझे कमेंट बॉक्स में एग्री और डिसएग्री चाहिए तुम लोगों का। ये भगवान की मार है आज, इसको भगवान की मार। मुझे मालूम है ये लोग 2013 से कभी भी पहला मैच नहीं जीते हैं, मुझे मालूम है। लेकिन यार जब rohit sharma खेल रहा था या जब rohit sharma आउट होके गया है, इसको बोलते हैं मर्द, इसको बोलते हैं मर्द का बच्चा। जब तक ग्राउंड पे खड़ा था मैच वन साइडेड था भाई, ये मैच 2 ओवर पहले खत्म हो रहा था जब तक rohit sharma वहां खड़ा था।
<laughs> मजा आ गया यार भाई लोगों, यार भाई नहीं, रोहित की परफॉर्मेंस चाहिए थी, दे दी। कल कहा था 45 बनाएगा, दो रन कम रह गए। कल कहा था 144 के स्ट्राइक रेट से खेलेगा, चलो थोड़ा सा स्ट्राइक रेट ठीक ठाक वहीं पे आ गया। bumrah की परफॉर्मेंस चाहिए थी, दे दी। लेकिन मुंबई इंडियंस मैच हारेगा भाई, ये तुमको बोला था। AB Cricinfo को छपरियों हर्ट नहीं करने का था। भाई लोगों, इन छपरियों ने मेरे खिलाफ बहुत एजेंडे चलाए हैं। इन छपरियों ने, ये इतने हरामजादे हैं, इनको एडिटिंग भी नहीं करनी आती है, मेरी उल्टी सीधी तस्वीरें बनाते हैं। इनको पता नहीं इनका ये फूफा, मेरे को आगे से इन छपरियों का फूफा बोलना है तुम लोगों ने, ठीक है? मैं इनका फूफा हूं एडिटिंग में। ये छपरी मोबाइल में एडिटिंग करते हैं, मैं नेशनल टीवी में एडिटर रह चुका हूं, लेकिन इनको समझ में नहीं आती है ये चीज। इनको लगता है कोई गलती से यूट्यूबर आया होगा और काम खत्म हो गया होगा। चौबीस हजार लोग हमारे साथ हैं। आज रिकॉर्ड टूटेगा भाई, आज लाइक का भी रिकॉर्ड तोड़ेंगे, सब्सक्राइब का भी रिकॉर्ड तोड़ेंगे, क्योंकि आज एक घमंडी आदमी का चकनाचूर हुआ है, घमंड चकनाचूर हुआ है भाई लोगों। जरा बता देता हूं क्या हुआ है। कौन कौन मेरा भाई इस बात से एग्री करता है, जरा कमेंट बॉक्स में आके बताओ। आगे बढ़ने से पहले लाइक सब्सक्राइब तो करना ही है। पांच ओवरों में भाई लोगों, आखिरी के पांच ओवरों में 43 रन चाहिए थे, 43 रन। और आज shubman gill ने वही काम कर दिया जो दिन में दोपहर को राजस्थान रॉयल्स के लिए संजू ने संदीप शर्मा के साथ मिलके जो कांड किया है ना आज, वही काम मोहित शर्मा के साथ कर दिया। मोहित शर्मा ने कर दिया वही काम। और मैं यहां भाई बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेट करूंगा सबसे पहले तो यार इस बंदे को ले आओ, सबसे पहले तो इसको ले आओ, इसको ले आओ पहले तो, एक सेकंड, कहां चला गया, कहां चला गया, इसको लाओ पहले तो, इसको लाओ, इसको लाओ, एक मिनट, हाँ ये ये हार गए, निकल गया, निकल गया जुलूस। एक पिक्चर और दिखाता हूं मैं आप लोगों को। मैंने आज आप लोगों के लिए पीछे तस्वीरें डाली हैं ताकि एक एक तस्वीर पे बात होगी। सबसे पहले तो एक तस्वीर डालो, ये वाली तस्वीर डालो जरा, ये देखो जरा एक बारी। अबे यार भाई हद कर रखी है यार, तीन महीने से ये लोग rohit sharma को जलील कर रहे हैं भाई लोगों, तीन महीने से। आप ये तस्वीर देखो, ये मैं उस टाइम पे लाइव था भाई, हम उस टाइम पे लाइव थे जब ये करतूत हो रही थी, जब rohit sharma को यूं कहा गया कि उधर जाके खड़ा हो, कोई दिक्कत नहीं, कप्तान बोल सकता है।
ये आदमी मजे ले रहा था भाई, ये आदमी मजे ले रहा था rohit sharma के। मैं सच बता रहा हूं, मेरे को तो कोई पर्सनली भाई लेना देना है नहीं है छपरू से। ये बंदा जानबूझ के मजे ले रहा था, कभी रोहित को लेफ्ट घुमा रहा है, कभी राइट घुमा रहा है। आप सब लोगों ने देखा है। जसप्रीत bumrah और rohit sharma आपस में बात कर रहे थे भाई। ये छपरी जाके बीच में जाता है और bumrah उसको मना कर देता है, कह रहा चल तू उधर जा, चल, कह रहा मैं रोहित से बात कर रहा हूं। देखा है ना वो क्लिप आप लोगों ने, बहुत वायरल हो रहा है। अब मैच खत्म होने के बाद फोटो खिंचा रहा है, कभी shubman gill को गले लगा रहा है, कभी जय शाह के गले पड़ रहा है। इसने मिलनियां ही की हैं पिछले 10 दिन में, इसने मिलनियों के अलावा और कुछ नहीं किया है भाई। मैं इन तस्वीरों की बात कर रहा हूं। सबसे पहले तो ये तस्वीर ले आओ, चेहरे देख रहे हो आप लोग। मैं सचिन तेंदुलकर का शायद जितनी इज्जत करता हूं, मे बी आप लोग भी उतनी ही करते होंगे। भारत रत्न है भाई, भारत रत्न मिलना कोई आसान बात नहीं होती है यार, बहुत बड़ी बात होती है। लेकिन क्या तुम लोग और मैं हमारे भारत रत्न से इतना उम्मीद नहीं कर सकते थे कि हमारा भारत रत्न rohit sharma के साथ गलत हो रहा है, कम से कम उसके ऊपर बोल दे कुछ। अरे बोलना कुछ नहीं है तो कम से कम अंदर रह के ही सब चीजें ठीक कर ली जाती भाई। इतना तो मैं अपने भारत रत्न से भाई लोगों उम्मीद कर सकता हूं कि नहीं कर सकता हूं? आप लोग कर सकते हैं ना इतनी उम्मीद? थैंक यू भाई लोगों। आज हमारा सबसे बड़ा रिकॉर्ड है, आज इससे पहले हमारा रिकॉर्ड था 28,000 की वॉचिंग, लेकिन मैं उस पर ध्यान नहीं दे रहा हूं। आप लाइक और सब्सक्राइब करके बत-, बता देना कितने लोग आए हैं। मैं आपको पहले बात करता हूं भाई, मैं, मैं, मैं सिर्फ कैमरे की तरफ देख रहा हूं और बात कर रहा हूं। क्या हम लोग भारत रत्न से इतनी उम्मीद कर सकते थे ना कि मेरे भारत रत्न के होते हुए यार बेइज्जती हो गई यार rohit sharma की यार भाई यार। जवाब आपके सामने है, मिल गया इनको करारा जवाब। और मैं shubman gill के लिए मैंने कहा था, मैंने छाती ठोक के कहा था shubman gill के लिए, और सुबह वाला वीडियो देखना आप लोग, आप लोग सुबह वाला वीडियो देखना, मैंने कहा था मैं shubman gill के साथ खड़ा हूं। गुजरात टाइटंस ने बहुत डिफिकल्ट डिसीजन लिया था, बहुत आसान था उनके लिए। सनराइजर्स हैदराबाद की तरह वो भी किसी गोरी चमड़ी को कप्तान बना देते, विलियमसन कप्तान बना सकते थे, विलियमसन को कप्तान बना सकती थी गुजरात, नहीं बनाया। वो कहते हमें कोई लाल, लालच नहीं है, कोई भूख नहीं है, कोई हमें, हम, हमारे अंदर कोई हरामजादगी नहीं है, हम इंडिया के लिए एक लड़का तैयार करेंगे, हम इंडिया के लिए कप्तान तैयार करेंगे। अरे ऋतुराज गायकवाड़ के पास तो माही भाई हैं, shubman gill के पास तो बेचारे के पास वो भी नहीं है कोई। लेकिन यार, और ये, ये भाई साहब को तो आप जानते हैं ना, मेरा कैमरा बंद करो जरा एक बारी, ये भाई साहब को आप जानते हैं ना।
तीस बॉल में 43 चाहिए था, 25 बॉल में 40, टिम डेविड को अंदर भेजा, बाहर छपरू वेट कर रहा था, कौवा वेट कर रहा था कि मैं हार्दिक पांड्या हूं। मैं आप लोगों को एक साल से बोल रहा हूं, ये आदमी हार्दिक पांड्या की ये ये बंदा महेंद्र सिंह धोनी बनने की कोशिश करता जा रहा है। महेंद्र सिंह धोनी बनने के लिए ना ट्रॉफी जीत के यंगस्टरों को दी जाती है, ट्रॉफी जीत के कॉर्नर पे खड़ा हुआ जाता है, ट्रॉफी पकड़ के ये ये नहीं किया जाता। या फिर rohit sharma की तरह ट्रॉफी जीत के सचिन तेंदुलकर और रिक्की पोंटिंग को बुला के ट्रॉफी दी जाती है हाथ में। ये होता है, ये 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 लीडरों की पहचान होती है यार। कप्तान का क्या है, टॉस तो मैं कर लूंगा, टॉस तो तुम भी कर लोगे भाई, कर नहीं लोगे तुम लोग टॉस? टॉस तो मैं भी कर लूंगा, तुम भी कर लोगे, हम सब कर लेंगे टॉस तो भाई। टॉस करना कप्तानी नहीं होती, ये होती है लीडरी। इस भाई को तो जानते हो ना आप लोग, हाँ करके बता दो एक बारी। ये वही है जिसको सांप सूंघ गया था प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जिसको सांप सूंघ गया था इनके कप्तान को प्रेस कॉन्फ्रेंस में। कॉन्ट्रैक्ट क्लोज लिखेंगे, कॉन्ट्रैक्ट में क्लोज डलवाएंगे कि मैं तो एज कैप्टन बन के आऊंगा। ले ले ले, बन गया कप्तान, ले ले, बन गया। 25 में 40 चाहिए था, टिम डेविड को अंदर भेजा, मर्द होता खुद आता, नहीं आया। 24 में उनतालीस चाहिए, राशिद भी जाते जाते काम तगड़ा कर गया। 15वां, 16वां और 17वां ओवर सिर्फ 12 रन दिए। ये सारी चीजें मैं नोट कर रहा था, मुझे पता था ये कांड होने वाला है, मैच बिगड़ेगा यहां से। मुझे फीलिंग आनी चालू हो गई थी, मुझे फीलिंग तभी चालू हो गई थी। मैंने कहा ये हार्दिक पांड्या ये ग्लोरी ढूंढ रहा है, ये ग्लोरी ढूंढ रहा है, मिल गई ना ग्लोरी, दे दी ग्लोरी। 24 बॉल में उनतालीस, 18 बॉल में 36 चाहिए था, 12 बॉल में 27 चाहिए था, 6 बॉलों में 19 चाहिए था। 6 बॉल में जब 19 चाहिए था, पहली बॉल पे लगा छक्का, बहुत बढ़िया छक्का मारा है हार्दिक पांड्या ने। जो क्वालिटी शॉट था वो था, दमदार शॉट था। दूसरी बॉल पे चौका मारा, उधर आशीष नेहरा पेच भर रहा, मतलब टाइट कर रहा था, नेट टाइट कर रहा था। उमेश यादव भी छोटी बॉल बाउंस, बाउंसर मारता चला गया। वो कह रहा बेटे छपरू तुझे यहीं फंसाऊंगा, मैं बताऊंगा तुझे तू कितना बड़ा ऑलराउंडर है। वहीं छपाया, आउट करा, वहीं फंसाया, आउट किया। ये देखो दो दो बैट लेके यूं, देखा है ना तुमने, दो दो बैट लेके यूं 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 प्रैक्टिस चल रही है, यूं यूं किया जा रहा है। हाँ मैंने कहा उठ जा, तितली बन जा तू, मैंने कहा उठ जा।
उसके बाद जो सबसे बड़ी तारीफ होनी चाहिए, देखो भाई, देखो सुनो जरा, आशीष नेहरा के लिए तालियां हो जाएं, आशीष नेहरा के लिए तालियां हो जाएं भाई, तालियां हो जाएं। मुझे ऐसा लग रहा है इस मैच की स्क्रिप्ट जो हमने बनाई थी ना AB Cricinfo पे बैठ के पिछले एक महीने में, ये सारी आज एग्जीक्यूट हुई है। जो पुराने भाई लोग हैं वो जानते हैं अच्छे से। जब मोहित शर्मा ओवर डाल रहा था ना भाई, मोहित शर्मा, आशीष नेहरा को पता था 19वां ओवर ये डालेगा। आशीष नेहरा इसको टाइट कर रहा था, इसके नट कस रहा था। पहली बॉल पे छक्का पड़ने के बाद भाई लड़का हिला नहीं भाई। मुझे लगता पहली बॉल पे छक्का खाने के बाद ये कहीं ना कहीं हिल जाता अगर आशीष नेहरा ने इतना सारा ज्ञान नहीं दिया होता तो। पेच भरता चला गया, भरता चला गया, भरता चला गया, टाइट करके भेजा उसको। शायद कहा भी होगा पहली दूसरी बॉल पे लग गया तो शायद घबराना नहीं है। जब स्पेसर बॉलिंग डाल रहा था, अगला और बीसवां और कौन डालेगा हमें नहीं पता था, लेकिन उसके बाद उमर उजाई के नट टाइट करे जा रहे थे कि बेटे अब तू बताएगा आगे जाके, तू मेरा मैसेज आगे लेके जा। आशीष नेहरा कंसिस्टेंट, और ये मैं पिक्चर दिखाना चाहता हूं आप लोगों को, ये देखो, ये कैच बहुत ही शानदार कैच पकड़ा है भाई, डेविड मिलर ने आउटस्टैंडिंग कैच पकड़ा है। और ये जो मैच बेसिकली बना है ना, ये मोहित शर्मा के इस कैच से बना है, इस कैच से मैच बना है। नहीं तो यहां तक इस मतलब यहां से तो सवाल ही नहीं पैदा होता था कि यार यहां से मैच मुंबई इंडियंस हार जाएगी। मैं तो एक ही चीज चाहता था, इस यहां पे छपरू बैटिंग करने आए और वो जलील हो जाए। मुझे तो दो रीजन लगते हैं, छपरू जब बैटिंग करने नहीं आया ना टिम डेविड की जगह, आखिरी में तो आना पड़ा ना, मजबूरी थी। मुझे तो दो रीजन लगते हैं भाई लोगों, आप बता देना रीजन नंबर वन ठीक है या टू ठीक है। रीजन नंबर वन ये है कि ये डर गया था, 25 में 40 चाहिए था, इसको पता था मैं दो चार बोले लूंगा जाके, ये मैच मेरे गले पड़ जाएगा। दूसरा रीजन ये था कि ये शायद चाहता था कि मेरे जाए बगैर ही मैच जीत जाए मुंबई इंडियंस, और मुझे क्राउड, मैं जब आउट होके आ रहा हूंगा, मैं वो सिर लटका के जब आ रहा हूंगा ना, मैं क्राउड को फेस नहीं कर पाऊंगा। मुझे तो ये दो रीजन लगते हैं, तीसरा रीजन तो कोई लगता नहीं है। उसने क्या बोला है इंटरव्यू में वो मैं बताऊंगा, थोड़ा थोड़ा सा मैंने सुना है लेकिन पूरा नहीं सुना है, वो मैं बताऊंगा कि उसने क्या बोला। rohit sharma बहुत ब्रिलियंट पारी खेला है, बहुत आउटस्टैंडिंग क्रिकेट खेला है। जब तक वो खेल रहा था तो मजाक था यार, कुछ लग ही नहीं रहा था मैच में है। जहां मन कर रहा था चौका मार रहा था, जहां मन कर रहा था छक्का मार रहा था, तो कुछ चल ही नहीं रहा था तब तो, मतलब तब तो कुछ था ही नहीं मैच में। लेकिन ये मैच में लानत पड़ गई है भाई हार्दिक पांड्या को।
rohit sharma कैप्टन फॉरएवर है, मतलब पहले कैप्टन था, है और रहेगा। टॉस कर लेने से कप्तान नहीं बनते, ये मेरी बात याद रखना, टॉस करने से कप्तान नहीं बनते। और ये जो बदतमीजी हुई थी ना, इसका रिजल्ट तुम्हारे सामने है, वीडियो के साथ प्रूफ है, सब दुनिया ने, पूरी दुनिया ने ये मैच देख लिया। मुझे ब्रायन लारा की स्टेटमेंट कंफर्म नहीं है, मैंने अपनी कानों से नहीं सुनी है, लेकिन खबर यह है कि ब्रायन लारा ने बहुत बड़ी स्टेटमेंट दी है हार्दिक पांड्या पे। वो मैं सुबह कंफर्म करूंगा, सुबह वाली वीडियो में। अभी मुझे पता नहीं है कि एक्चुअल में उसने उसने कोई स्टेटमेंट दिया है कि नहीं दिया है। अब जरा आ जाओ भाई लोगों, आप जरा मैच पे हार्दिक पांड्या जी से शुरू करते हैं। चार बॉल खेली है हार्दिक ने, ग्यारह रन बनाए हैं। आप लोगों को तो पता है वेस्ट ऑफ टाइम नहीं करना है। ये स्टेटमेंट इतनी गजब की है, मतलब यार आप लोगों ने पूरी दुनिया में, यार हम हम वो वाले लड़के हैं, मेरे से बड़े भी होंगे यहां पे बहुत सारे, हम वो वाले लड़के हैं भाई लोगों। बाय द वे मैं बता दूं, आज हमारा रिकॉर्ड बना है चालीस हजार वॉचिंग। इसमें भी छपरी कहेंगे हाँ हार्दिक की वजह से आ गई वो तो, अरे हाँ ये पूरी पूरा दुनिया हार्दिक की वजह से ही रोटी खा रहा है, नहीं तो सारी दुनिया भूखी मर जाती। यही है अन्न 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 देवता, यही इसी को कह देंगे हम। ये छपरी सोचते हैं इन्हीं का है, यही है अन्न देवता, यही सबको अन्न देता है। लाइक और सब्सक्राइब रुकने नहीं चाहिए भाई लोगों, खींच के रखो मीटर। मैं आप लोगों को बता रहा हूं, आप लोगों ने, हम लोगों ने जैक कैलिस जैसे ऑलराउंडर देखे हैं भाई, जिन्होंने साढ़े पांच सौ प्लस विकेटें और पच्चीस हजार प्लस रन बनाए हैं। ये कैसा ऑलराउंडर है भाई जो कहता है पचास और सौ बनाना वेस्ट ऑफ टाइम है यार। आज ये बोलेगा it's okay to be unique, या ये जीत के बोल देता कि it's okay to be unique कि मैं जीत गया हूं, देखो मुंबई तो हारती थी। ये जलील होगा। और rohit sharma के फैंस भाई लोगों, तुम लोगों को तो कॉन्ग्रेचुलेशन है भाई, तुम्हें तो मतलब तुम तो आज प्राउडली बोल सकते हो, जवाब मिलेगा, करारा जवाब मिलेगा। आज मिल गया जवाब। वेस्ट वेस्ट ऑफ टाइम होता है सौ और पचास बनाना, ठीक है। ishan kishan, अरे तू rohit sharma जैसे लड़के की, लड़का तो क्या है अपना तो चलो भाई है, हम उम्र है, तू rohit sharma जैसे इंसान की एग्री और डिसएग्री करते रहना भाई मेरी बातों में। तीन घंटे का लाइव चलाऊंगा आज, कमर में दर्द है लेकिन फिर भी चलाऊंगा। ishan kishan, अरे तू rohit sharma जैसे इंसान की कंपनी को छोड़ के तू छपरी की कंपनी में आके बैठ गया।
तो इंडिया के लिए 10-15 साल खेलता, वो तो जितना खेल गया है शायद इतना ही खेलना चाहता होगा। उसके लिए तो world cup की इंजरी के बाद अपनी, वो तो अपनी सेटिंग में लग गया था मुंबई इंडियंस के साथ। मत अपना करियर बर्बाद कर। वो यशस्वी जायसवाल वो यूं खड़ा होता है रोहित के सामने, वो ध्रुव जुरेल, सरफराज, वो जब सरफराज जब गले लगाता है ना उसको, रोहित को, वो गले पता है उसके, उसकी आंखें क्या बोल रही होती हैं सरफराज की उस टाइम पे, कि भैया मेरा सपना पूरा हो गया, भैया मेरे, मेरी बरसों की मेहनत पूरी हो गई है, मैं यहीं आना चाहता था, मैं हिंदुस्तान के कप्तान के साथ ही गले लगना चाहता था। इस छपरी की कंपनी छोड़ दे, कुछ बन जाएगा, सुधर जाएगा। जीरो रन आए हैं इसके, वेस्ट ऑफ टाइम नहीं करना है। rohit sharma कह रहा फिर ठीक है मैं भी नहीं कर रहा हूं वेस्ट ऑफ टाइम। मैं rohit sharma से 45 रन ही मांग रहा था, कल से बोल रहा हूं। रोहित भाई ने किया 43, 148 का स्ट्राइक रेट डाल दिया ना बंबू। रोहित तो स्लो खेलता, रोहित को तो खेलना ही नहीं आता। मैं फिर बोल रहा हूं भाइयों, आज हार्दिक पांड्या जो भी है rohit sharma कप्तान की वजह से है, या फिर उसके बाद मुंबई इंडियंस फ्रेंचाइजी की वजह से है। अरे ये मुंबई इंडियंस का भी नहीं हो पाया, ये गुजरात का भी नहीं रह पाया। वो कुमार विश्वास की लाइन है ना, जो मेरा हो नहीं पाया वो तेरा हो नहीं सकता। इसके साथ ऐसा ही कुछ है। rohit sharma कह रहा ठीक है मैं भी नहीं कर रहा वेस्ट ऑफ टाइम, मैं 43 रन पे आउट हो जाता हूं अपना, मेरा स्ट्राइक रेट भी अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। रोहित भाई वेल प्लेड। मैंने पं, मैंने भाइयों मैंने 45 रन पूरा कैलकुलेट करके लगाया था कि अगर रो, देखो रोहित अगर 60-65 करेगा तो मैच उसकी टीम नहीं हारेगी, ये तुमको भी पता मुझे भी पता है। इसीलिए मैं रोहित का परफॉर्मेंस चाहता था कि 40-45 के बीच में आए, ताकि मैच थोड़ा थोड़ा सा कुछ रह जाए दूसरी टीम के साथ, दूसरी टीम के लिए। रोहित अगर थोड़ा लंबा खेलेगा मैच खत्म कर देगा, ये मुझे लग रहा था। बाकी टेंशन मत लो, उसकी सेंचुरी भी आएगी आने वाले टाइम में, आज देख लिया उसका मूड। फिर नमन, नमन अच्छा खेला, 20 रन बनाए 10 बॉल में। उसके बाद ब्रेविस, ब्रेविस कह रहा, देखो सुनो बात को, जिस टीम का कप्तान ये कहता है 50 और 100 बनाना वेस्ट ऑफ टाइम है, ब्रेविस कह रहा फिर मेरा एल बनाए 50, ले मैं भी 46 पे आउट हो रहा हूं।
ये स्टेटमेंट इसके ही खिलाड़ियों ने इसके डाल दी, मानते हो कि नहीं मानते हो? लेकिन जब तक ब्रेविस खेल रहा था, जब तक रोहित खेल रहा था, इस मैच को कोई सपने में नहीं सोच सकता था कि मुंबई इंडियंस ये मैच हार जाएगी। ये मैच मुंबई इंडियंस हारी है सिर्फ और सिर्फ एक कायर कप्तान की वजह से। मेरी बात समझ रहे हो आप लोग? कायर कप्तान बोल रहा हूं मैं, कायरता है ये। 25 में 40 चाहिए, तू टिम डेविड भेज रहा है और तुझे पता है राशिद का एक ओवर रहता है और टिम डेविड खेल नहीं पा रहा है और वो तिलक वर्मा सिंगल भी मिस कर रहा है। ये कहानी समझ में आ रही है तुम लोगों को? फटी इसकी भी पड़ी हुई थी राशिद से। और आज मुझे दोनों मैचों में एक ही सिमिलैरिटी लगी है, संजू ने जिस तरीके से यूज किया संदीप का और संदीप ने जिस तरीके से बॉल डाला। और खबर तो यह आ रही है, मैंने पढ़ा है कहीं पे, संजू ने अपना मैन ऑफ द मैच भी दे दिया है संदीप को। संजू ने अपना man of the match Sandeep Sharma को दे दिया। कह रहे अगर ये वो 3 ओवर अच्छे ना डालता तो मैं तो मैन ऑफ द मैच बनता ही ना। ये होता है लीडर। अरे ऐसे बनते हैं लीडर भाई साहब। संजू सैमसन के फैंस को बता दूं, ये वही छपरी है जिसने लास्ट टाइम आंखें निकाली थी, लास्ट टाइम से लास्ट टाइम आंखें निकाली थी, याद होगा। संजू ने डाल दिया था अंदर उस दिन, पूरा ही आर पार कर दिया था। इसी के मेन बॉलर राशिद को 3 छक्के लगा दिए थे। ब्रेविस करा मैं भी नहीं कर रहा, लो। और मैं कॉमन चीज बता रहा हूं, आज वही चीज संदीप शर्मा ने कर दी। और पाब्लो भाई के ऊपर बहुत प्रेशर था, हालांकि मैं बड़ा डिसअपॉइंट था, पहली और दूसरी बॉल यॉर्कर नहीं मारी, लेकिन वो बंदा हटा नहीं, वो कह रहा छोटी बॉल पे आउट करूंगा छपरू को। 19 रन बहुत होते हैं। अगर कल वो केकेआर का राणा अगर भाई 12-13 रन डिफेंड कर सकता है तो उमेश यादव तो करेगा ही करेगा ना यार, मतलब 19 रन तो करने चाहिए। वो तो इंडिया खेला हुआ है भाई, वो तो इंडिया भी कोई 1-2 साल नहीं खेला हुआ, वो तो 10-12 साल हो गए उसको तो इंडिया खेलते हुए। फिर आता है तिलक वर्मा। तिलक वर्मा सिंगल मना कर रहा है। Hardik the greatest allrounder of the greatest allrounder in the history of, कितनी साल की हिस्ट्री है क्रिकेट की? 150 साल की हिस्ट्री में ऐसे रिएक्ट किया जाता है जैसे इससे बड़ा ऑलराउंडर पैदा नहीं हुआ। यही इकलौता ऑलराउंडर है। लेकिन जो मुझे एक अच्छी चीज लगी है छपरू में, वो बता दूं, हालांकि ये अपने नंबर पे बैटिंग करने नहीं आया, टिम डेविड को भेज दिया इसने। जहां तक ये, अगर ये वहां पे आ जाता मैं बड़ा खुश होता कि यार चलो कम से कम अपने नंबर पे आया। मुझे ये था ये ब्रेविस के आउट होते ही आएगा, क्योंकि वो, वो सॉरी उसके ये 4 नंबर पे आएगा, क्योंकि वहां से मलाई नोच के निकल जाएगा, सब कंफर्टेबल था वहां पे। ये डर गया यार, ये घबरा गया 25 में 40 देख के।
भाइयों ड्यू पड़ रही थी। आप लोगों को ये कहानी समझ में आ रही है जो मैं यहां बैठ के ढाई ढाई घंटे का ज्ञान पेलता हूं? अपने काम में ईमानदारी, आज फिर बोल रहा हूं, मेरे से बहुत छोटे लोग सुन रहे होंगे, मेरे से बड़े लोग भी सुन रहे होंगे। अपने काम में ईमानदारी रखनी है। ईमानदारी पैसे की चोरी ही नहीं होती है बाय the way, ईमानदारी का वो मतलब नहीं है। अगर कोई साइकिल का पंचर भी लगाता है ना, तो जो साइकिल का पंचर लगवाने आया है ना, उसको शायद नॉलेज नहीं होगी कि सही लगाया है कि नहीं लगाया, लेकिन तुझे पता है लगाने वाले को कि सही लगाया कि नहीं लगाया। इसको बोलते हैं ईमानदारी। और जो अपने काम में ईमानदार नहीं होता ना, उसको ऐसी चोट पहुंचती है, डॉक्टर को भी दवाई नहीं ले, वो डॉक्टर को भी दिखाने के लायक नहीं होता। ये बात याद रखना। टिम डेविड 10 बॉल, टिम डेविड के हवा नहीं लगने दी, हवा हवा नहीं लगने दी टिम डेविड को। छोटा बच्चा जब खेल रहा होता है ना बैकयार्ड में, कोई उसके फादर प्रैक्टिस करवा रहे होते हैं, तो छोटा बच्चा ऐसे रिएक्ट करता है, कभी इधर मार देता है, कभी उधर मार देता है, कभी इधर मार देता है। वो ऐसे रिएक्ट कर रहा था। बहुत अच्छा करा हार्दिक पांड्या। श्री श्री श्री, ओहो, मैं तो मैं संबोधित करना तो भूल ही गया। जय हो मेरा तैतीस नंबर जर्सी, श्री श्री 108 महाराज पांड्या पुत्र उस्ताद हार्दिक पांड्या जी। गलती हो गई भाई, मैंने शुरू में ही संबोधित करना था लेकिन नहीं कर पाया। फिर आता है हार्दिक 4 में 11। वो एक कहावत है, आ बैल मुझे मार। ये तो आ बैल मुझे मार से भी बहुत आगे की बात हो गई है। आ बैल मुझे मार भी नहीं था, ये तो ये तो कुछ और ही था भाई कि बैल तू वहीं रुक, मैं तेरे आगे लेटूंगा, वहीं मारियो मेरे को। ये तो कुछ ऐसी कहावत है भाई जो सुनी भी नहीं है कभी। वाह भाई वाह, कमाल कर दिया भाई साहब, क्या लीडर हैं भाई साहब। हमने तो आज तक सुना था लीडर को फ्रंट पे जाके लड़ाई लड़नी चाहिए, ये वो लीडर है वो। अब सुबह देखना वो मीम आएगा एक तो वो वाला, वो वो यूं करके खड़ा रहता है ना, वो टोपी सी में, रंगीन से कपड़ों में, तीन चार आगे सिपाही होते हैं। ये वही कर रहा था आज बैटिंग में। फिर कोट जी, चलो वो तो क्या ही कर लेता, शमशी मुलानी भी क्या ही कर लेता, पीयूष चावला ने भी दबा के शॉट दिया, मेरा एक बार के लिए कलेजा निकल गया। मुझे वो 2014 याद आ गया, पंजाब केकेआर वाला, केकेआर और पंजाब वाला। मैंने कहा ले भाई हो गया काम खराब, ये मार देता है चक्का।
मेरी पीयूष के साथ शक्ल मिलती है ना, हाँ ये मार देता है छक्का, मैं भी ऐसा ही हूं। जो मुझे कहते हैं ना बैट पकड़ना नहीं आता, मैं भी ऐसा ही तेज छक्का मारता हूं। अब बॉलिंग पे आ जाओ जरा। अजमतुल्ला उमरजाई तीन ओवर सत्ताईस रन दो विकेटें, लेकिन इसकी बॉलिंग देख के लग रहा है इसकी पिटाई ज्यादा हुई है। स्कोर कार्ड बता रहा है पिटाई तो हुई नहीं है, मतलब लग रहा है ना इसे देख के, लेकिन इसकी पिटाई हुई है, ठीक ठाक हुई है। गलत बॉल डाली इसने, तीन चार तो बहुत गलत बॉलें डाली हैं, लेकिन अच्छा ऑलराउंडर है ये, बढ़िया ऑलराउंडर। लेकिन वो टिम डेविड की कैच ट्राई करनी चाहिए थी, जाना चाहिए था। किसी दिन मैच अगर लग जाएगा ना तो फिर वो क्रिटिसाइज हो जाओगे बहुत बड़े लेवल पे। वो कैच के लिए जाना चाहिए था, वो कैच हो जानी चाहिए थी बाउंड्री लाइन पे, लेकिन ये गया नहीं। उमेश यादव, मेरा पाब्लो, मिड इनिंग में मैंने कहा था, अरे मैंने कहा पाब्लो भी है अपना, मैं उमेश यादव को पाब्लो भाई बोलता हूं अपना, मेरा पाब्लो भाई काम कर गया आखिरी में फाइनली। तीन में इकतीस दो विकेटें। राशिद खान, राशिद मियां ने विकेट नहीं ली, लेकिन जो प्रेशर था वो कंसिस्टेंट प्रेशर मेंटेन करके रखा है राशिद ने। चार ओवर तेईस रन, कोई विकेट नहीं। स्पेशली आखिरी ओवर में जो एक पैनिक था वो पैनिक बटन दब गया मुंबई इंडियंस के कैंप में। ग्रेट सचिन तेंदुलकर के चेहरे पे भी टेंशन आ गई उस ओवर के बाद। हालांकि इतना मुश्किल नहीं था भाई, दुनिया का महान ऑलराउंडर जो बैठा था ना हार्दिक पांड्या। अरे रे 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 रे, मैं समझ गया अब। अरे भाई सॉरी सॉरी सॉरी, मैंने मेन बात बताई नहीं, मैं समझ गया अब ये मैच क्यों हारी है मुंबई इंडियंस। देखो सुनो सुनो सुनो, देखो आखिरी ओवर में चाहिए थे उन्नीस रन, दुनिया के महान ऑलराउंडर अवेलेबल थे ऑन फील्ड, मुझे ऐसा लग रहा है ये कम थे। देखिए जैसा कैलिबर है हार्दिक जी का, आठ साल हो गए इसको इंडियन टीम में खेलते हुए, ये वेस्ट ऑफ टाइम, जो पचास और सौ को वेस्ट ऑफ टाइम बोलता है, मतलब rohit sharma ने चालीस पैंतालीस बार वेस्ट ऑफ टाइम किया है अपना। virat kohli इतने दिनों से वेस्ट ऑफ टाइम कर रहा है अस्सी सेंचुरी बना के, सचिन तेंदुलकर चौबीस साल वेस्ट ऑफ टाइम कर गए। ये वेस्ट ऑफ टाइम पता क्या सोच रहा था, उन्नीस रन तो मैं यूं बना दूं, यूं यूं मेरा नुन्नू भी बना दे उन्नीस रन तो। अब तुम एक ओवर में मुझे बयालीस रन दो, नहीं मुझे पता है छत्तीस ही बन पाते हैं छह छक्के मार के, बट मैं तो हार्दिक, मैं तो हार्दिक हूं, मैं तो तैतीस नंबर जर्सी हूं। ये पकड़ पकड़ के गले मिल रहा है लोगों के पिछले एक हफ्ते से।
कल मुझे बताया गुजरात के आदमी ने, करे भैया वो गार्ड भैया बैठते हैं उस पे बिल्कुल गेट ना, मेन गेट जो है इनका एंट्री का, जहां से बस एंट्री कर दी, करे वो वहां पे ना मेन गार्ड बैठते हैं, वो वैसे भी वहीं बैठते होते हैं नॉर्मल डेज में जब मैच नहीं होते। मैंने कहा अच्छा। करे भैया थोड़े से बुजुर्ग हैं। मैंने कहा फिर? कहते बैठे हुए थे, बैठे हुए थे, अपना ड्यूटी करके थक गए होंगे, अपना बैठे हुए थे। कह रहे ये प्रैक्टिस कर रहा था। मैंने कहा अच्छा। फिर? कह रहे भैया जाके पकड़ के यूं गले मार दिया, ऐसे करके छाती मार दी। करे मैंने कहा फिर? कह रहे पता नहीं अंकल को खांसी हो रही है कल से। ये ऐसे लोगों के ऐसे यूं गले यूं यूं पकड़ पकड़ के गले मिल रहा, आजा आजा तू भी आजा, आजा तू भी आजा। वो गुजरात की टीम में कौन है? वो यादव दूसरा भाई अपना, वो नीचे लेटा हुआ था, उसके ऊपर ही लेट गया। करे मैं तेरे ऐसे ही मिल लूंगा गले। अब मिल ले सबके, कर ले मिलनी, इसकी मिलनियां ही नहीं खत्म हो रही। मैंने सुबह भी कहा था प्रीव्यू वीडियो में कि भाई मिलनियां खत्म हो गई हो तो मैच पे ध्यान दें। हालांकि मुझे वो वाला इंट्रो चलाना चाहिए था सुबह वाला, मेरे ध्यान ही नहीं रहा, इतनी जल्दबाजी में आया हूं मैं। क्या था वो इंट्रो? क्या था वो इंट्रो? एक बारी चला दूं क्या? चला ही देता हूं एक बारी। क्या बोलती है जनता? चला देता हूं एक बारी। ये काली स्क्रीन नहीं है, हाँ काली स्क्रीन नहीं है ये, वेट करना थोड़ा सा। ये देखो एक बारी देखो, लो चला दिया, लो देखो एक बारी, लो देखो, चलाओ भाई चलाओ। श्री श्री 108 महाराज पांड्या पुत्र उस्ताद हार्दिक जी को पूछ लो, अगर मिलनियां खत्म हो गई हो तो मैच वैच खेल लें, वेस्ट ऑफ टाइम।
झूठ बोले कौवा काटे, काले कौवे से डरियो, मैं तेरी टीम छोड़ दूंगा तुम देखते रहियो।
समझ में आ गया? ये सुबह वाली वीडियो की कलाकारी है मेरी। साई किशोर, शायद कोई इस लड़के का नाम नहीं लेगा, मैं लेगा नाम। साई किशोर ही ऐसा बॉलर लग रहा था जो कि शायद दो तीन विकेटें ले जाए, विकेट नहीं ले पाया ज्यादा, लेकिन उसने कसर नहीं छोड़ी भाई, बहुत अच्छी बॉल डाली है। चार ओवरों में चौबीस रन। आप राशिद के चार ओवर देखो, आप साई किशोर के चार ओवर देखो, सैंतालीस रन, अड़तालीस बॉल में सैंतालीस रन दिए हैं इन्होंने। तो जो 170 का टारगेट था वो ऑलरेडी 180-90 का, 169 का टारगेट 180 185 दिखने लग गया था।
उसके बाद जॉनसन, जॉनसन विकेट ले गया तिलक की आखिरी में, अदरवाइज उसकी कुटाई बहुत हुई है, दो ओवरों में 25, लेकिन कॉन्फिडेंस बहुत मिलेगा क्योंकि ऐसी जगह से एक अच्छा ओवर डाला उसने, क्योंकि देखो दो ओवरों में 27 चाहिए थे, उस पहली बॉल पे छक्का लग गया, 11 में 21। आजकल 11 में 21 कुछ भी नहीं है, स्पेशली तब जब महान ऑलराउंडर दुनिया के खड़े हों दूसरी तरफ। मैं बार बार ये रिमाइंड कराता रहूंगा आपको। मोहित शर्मा, तालियां यार, तालियां नहीं बजा रहे हो यार तुम लोग, क्या कर रहे हो यार? मोहित भाई के लिए तालियां बजाओ, मोहित भाई एक मोहित, मोहित भाई के लिए तालियां, संदीप शर्मा के लिए दोपहर के लिए तालियां, लेकिन अभी के लिए मोहित के लिए कमाल कर दिया मोहित ने, चार ओवर बत्तीस रन दो विकेट। और मैं रिमाइंड करा दूं, चोट लग गई थी, बाहर गया, बैठा, स्प्रे वगैरह करवाए। आशीष नेहरा ने पूछा मोहित कंफर्टेबल है? कह रहा भैया बिल्कुल कंफर्टेबल है, छपरी की ऐसी करनी है। कह रहा फिर जा कूद फिर। हाँ, अरे हम गुजरात वाले थोड़ी ना पीछे से लड़ाई लड़ेंगे, हमें तो ग्राउंड में उतर के लड़ाई लड़नी भाई। हम हम थोड़ी ना अपनी जगह पर टिम डेविड को भेजेंगे, स्पेशली उस टिम डेविड को जिसको राशिद खान को स्ट्राइक भी नहीं लेनी पड़ रही। गजब हो गया भाई। कप्तान चलो ठीक है अपने नंबर पे किसी को भेज दिया, अरे वो स्ट्राइक नहीं ले पा रहा है राशिद खान पे, तो फिर तू क्यों नहीं गया? मैं बताता हूं क्यों नहीं गया। ये महेंद्र सिंह धोनी ही समझ रहा था अपने आप को <laughs> कि मैं जाऊंगा, जाते ही मैच खत्म, चुप, मैं पैट कमिंस की तरह यूं करके क्राउड को चला जाऊंगा। आ गया बेटे स्वाद। अब मैं तुम्हें बताता हूं इस भाई का स्टेटमेंट, हिंदी रूपांतरण करके बताऊंगा स्टेटमेंट। वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं छोड़ना है। मेरा अभी ध्यान नहीं है, मैंने सुना है पचास हजार लोग हमारे साथ लाइव थे, मतलब हमने आज पचास हजार का आंकड़ा टच कर दिया है भाई लोगों। तो ये भी एक दिन याद रखा जाएगा और ये रिकॉर्ड हम लोगों ने आज बनाया है, मैंने नहीं बनाया है, ये हम लोगों ने बनाया है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, इसमें मेरा घंटा कुछ नहीं है, मेरे से ज्यादा एफर्ट तो इसमें हमारे छपरू की है। ये आप लोगों के सामने मेरे हरदू का इंटरव्यू आ रहा है हिंदी रूपांतरण में। लो जी इंटरव्यू सुने, एक एक लाइन ध्यान से सुननी है, ठीक है। पीछे जरा फोटो ले लें तो ज्यादा बेटर नहीं रहेगा? हाँ मेरे हरदू की फोटो ले लो यार पीछे, एक मिनट भाई लोगों, देखो फीलिंग के साथ काम करना है। ये नहीं, ये वाली नहीं, ये वाली नहीं, ये थोड़ी सी संस्कारी फोटो नहीं लग रही है, तो बड़ी चीरकुट है। ये ले लो, ये ठीक है। देखिए भगवान को भी याद करना चाहिए, है कोई बात नहीं।
मेरे हरदू ने कहा है, जाहिर तौर पर हमने उन 42 रनों का पीछा करने के लिए खुद को सहारा दिया। मतलब हम अपने आप को बैक कर रहे थे उन 42 रनों के लिए। कौन से 42 रनों की बात हो रही है मैं बता रहा हूं। जब 30 बॉल में 43 चाहिए था जीतने के लिए। इसके आंकड़े भी ठीक नहीं है, ये 30 में 42 चेंज कर रहा है, मतलब ये जीतना तब भी नहीं चाहता था, ये तब भी टाई ही चाह रहा था। मेरे जैसा आदमी घर पे पूरे स्टैट बन, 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 लिख के बैठा है, 42 के लिए बैक कर रहे थे हम। लेकिन यह उन दिनों में से एक था जब हमने देखा कि स्कोर 5 ओवरों की तुलना में काफी कम था। इसका मैं अंग्रेजी बता देता हूं। It was one of those days when we see the when we see the score quite less compared to what it could have been in 5 hours. यही कॉन्फिडेंस जो है ना, तो पूरी मुंबई इंडियंस को लेके डूबेगा। क्या था वो गाना, क्या था, अरे क्या था वो, Mumbai Indian do do do, Mumbai Indian do do do, क्या था वो, अ, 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 पानी जला देंगे, हे, हे, लोहा गला देंगे, हे, हे, दुनिया हिला देंगे हम, हे, हे, दुनिया हिला देंगे हम, अब दुनिया हिला दें हम। क्यों, थोड़ी सी तो हिली होगी, थोड़ी नहीं जमीन हिल गई है पैरों के नीचे से। छोटू के लिए तालियां, क्या स्क्रिप्ट लिखी है मेरे छोटू ने। मुंबई इंडियंस का पहला मैच रखा जाएगा कहां, गुजरात में, और फिर हार्दिक की दुनिया हिलाऊंगा कहां, गुजरात में। हार्दिक ने कौन सी टीम को छोड़ा था, गुजरात को। क्या है वो, आवा दे, आवा दे, डाल दिया वे माही वे, लेट्स, क्या था वो गाना, क्या था, माही वे, कुछ ऐसा था ना, कुछ अंग्रेजी सी थी बीच में। हैं? अरे भाई ये तो बहुत संजोग बैठ गया यार, हवे इतना संजोग भी बैठता है भाई, गजब हो गया यार। आगे सुनो मेरे, मेरे, मेरे हरदू का इंटरव्यू सुनो यार, तुम रुक जाओ अभी, मुझे बीच में ऐसे रोको मत तुम। मुझे लगता है इसको लगता भी है, ओहो हो, आगे सुनो। मुझे लगता है कि हमने वहां थोड़ी सी गति खो दी। गति नहीं खोई, तुम्हारी मती मरी गई थी। एक प्लेयर है छपरियो, तुम लोगों को तो पता है भाई लोगों, मैं दूसरे को बता रहा हूं छपरियों को, क्योंकि इसमें बहुत सारे छपरी भी होंगे। एक प्लेयर है क्लासन नाम का, 43 बॉल में 98 रन चाहिए था, 98, 43 बॉल में। किस्मत खराब थी बेचारे की, 4 रन से हार गया।
अरे तुम्हें 43 रन चाहिए थे 30 बॉल में, गति खो दी, मती मरी गई तुम्हारी। वापस आकर अच्छा लग रहा है, बस ये ये बयान, मैं तो बहुत खुश हूं, मैं तो यहीं का था, मेरे तो नीले कपड़े ही नहीं उतर रहे थे उस दिन से, वापिस आ गया, अच्छा लग रहा है। सुनील गावस्कर ने एक लाइन बोली है, ये जितने rohit sharma के फैंस हैं जरा ध्यान से सुन लें। सुनील गावस्कर ने कहा है कि हम आपको बैक करेंगे। इसके मतलब समझिए, जो क्राउड ने उसके साथ किया है ना, वो कह रहा है, वो कमेंटेटर नहीं, वो मुंबई इंडियंस वाला बन के बोल रहा है ये बात। लेजेंड आदमी है भाई, सीनियर आदमी है, हमारे तो ताऊ जी हैं वो। तो ताऊ जी ने कहा है कि हम मुंबई इंडियंस वाले स्लो स्टार्ट करते हैं और घबराना मत हार्दिक, तेरे साथ हैं। और जब यही सवाल रोहित के लिए पूछा गया था, जवाब जवाब पता है ना आप लोगों को, श्री श्री सुनील गावस्कर जी ताऊ जी का क्या जवाब था? ठीक है, देखिए फ्यूचर देखना चाहिए, rohit sharma के ऊपर प्रेशर काफी है, ठीक है, अच्छा डिसीजन है, rohit sharma का डिसीजन अच्छा है। अरे हम कब कह रहे हैं rohit sharma को तुम मुंबई इंडियंस नाम करा देते, हम ये भी नहीं कह रहे उसको कप्तानी बना के रखते, अगले साल मेगा ऑक्शन है, रह लेने देते यार एक बार, इस बार और रहने रह लेने देते। आज भी आज भी bumrah को और रोहित को निकाल दो तो डब्बा है तुम्हारी परफॉर्मेंस। तुम्हें क्या लग रहा है जसप्रीत bumrah हर्ट नहीं है? कायदे से जस्सी को कप्तान, और तुमने rohit sharma को हटा के अगर किसी को कप्तान बनाना था, सबसे पहला कैंडिडेट था जसप्रीत bumrah. चौदह रन है, चार ओवरों में दिए उसने। मेरे लिए वो बंदा चौबीस करोड़ वाला बॉलर है, लेकिन हमारे यहां ऑक्शन में कुछ और चलता है। मुंबई इंडियंस छोड़ेगा नहीं। हाँ आगे, मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है वापस आकर, क्योंकि यह एक ऐसा स्टेडियम है जहां आप आनंद ले सकते हैं। वो तो पता ही है क्या दिया है तुमको चपरू, और माहौल को काफी जीवित महसूस कर सकते हैं। हार्दिक फिलोसोफर, सुन लो ध्यान से, फिलोसोफर बना हुआ है। बड़े स्टेडियम के फायदे सुन लो, जलील हुआ है वो। वैसे भाई गजब है भाई, ऐसी ऐसी मोटी चर्बी जिसको फर्क ही कोई नहीं पड़ रहा भाई, मान गए भाई, मान गए भाई, मान गए।
हाँ, बड़े स्टेडियम के फायदे सुन लो, क्योंकि यह एक ऐसा स्टेडियम है जहां आप आनंद ले सकते हैं और माहौल को काफी जीवित महसूस कर सकते हैं। और जाहिर तौर पर भीड़ भीड़ भरी हुई थी और उन्हें अच्छा खेल भी मिला। मतलब वो ये कह रहा है कि जो भीड़ आई हुई थी उनको एक अच्छा खेल देखने को मिला। मतलब वो ये कह रहा है जो वो चाहते थे, मतलब तेरे को जलील होना देखना चाहते थे, उनको तूने जलील होके दिखा दिया। चलो ये भी मान लिया उसने, बहुत अच्छी बात। तिलक द्वारा रशीद के विरुद्ध सिंगल नहीं लेने पर सवाल हुआ है, उसका जवाब क्या है जरा सुन लें। मुझे लगता है कि उस समय तिलक को लगा, अच्छा हार्दिक जी को बाहर बैठ के ये भी पता है कि तिलक को ये लगा होगा, ओ my गॉड, खुद बैटिंग करने नहीं आ रहा, तिलक को ये लगा होगा। क्या लगा होगा सुनो, मुझे लगता है उस समय तिलक को लगा कि यह एक बेहतर विचार था, मतलब यह एक बेहतर डिसीजन था सिंगल ना लेना। ए छपरू, तुझे ये rohit sharma के सारे लड़के मिलके ठोक रहे हैं, तुझे पता ही नहीं लग रहा है भाई। ए rohit sharma वालों फैंस, अब कांडी लोग हो यार तुम, मेरे छपरू को पीछे पीछे से ठोक दिया तुमने यार भाई यार, आगे आगे से दिखाते रहे तेरे साथ है तेरे साथ है, है? यार ये कोई मैच हारने वाला मैच था यार? नहीं मैं नहीं मान रहा भाई, भाई मैं नहीं खेल रहा यार। मेरा गिरधारी लाल का निकनेम पता है ना तुमको? Hello, my name is rohit sharma and my nickname is Shana. वो शाना है, तुम्हें क्या लग रहा है? मैंने पहले भी कहा था ये मुंबई इंडियंस की इंटरव्यू और पोस्ट के नीचे तुम्हें क्या लग रहा है भाभी जी कमेंट कर रही है? अबे नहीं बे, गंगाधरी शक्तिमान है, <laughs> समझते क्यों नहीं हो तुम? गंगाधरी शक्तिमान है। हाँ आगे कह रहा है मैं पूरी तरह से उनका समर्थन करता हूं। <laughs> राशिद खान के सिंग, राशिद खान के ओवर में सिंगल ना लेने पे कह रहा है, कह रहा मैं तिलक का समर्थन करता हूं। ना तुम मना करके देख ले, मना करके देख ले, तेरे को होटल से उठा लेगा तिलक वर्मा। अबे है तो वो रोहित का ही लड़का, तूने तो उसका 50 भी नहीं होने दिया था। <laughs> ओ भाई ये कनेक्ट हो रहा है, ओ भाई ये तो बहुत गहरी बात है। ये वेस्ट इंडीज तिलक पहली बार 49 पे था, इस छपरू ने छक्का मार दिया। तिलक कह रहा मैं सिंगल भी नहीं लूंगा, तू छक्के की बात कर रहा है, ले फिर। अबे भाई कहां का बदला कहां लिया है यार तिलक भाई, छा गया तू भी आज। आगे कह रहा है कोई मुद्दा नहीं, कह रहा है कोई ज्यादा टेंशन नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, अभी तेरह मैच और पड़े हैं। ठीक है भाई, हम भी कह रहे हैं तेरह मैच पड़े, हम कब मना कर रहे हैं तेरह मैच नहीं पड़े। तो भाई लोगों ये स्टेटमेंट है श्री हार्दिक पांड्या जी की आप लोगों के लिए। बहुत ही बेहतरीन खेल का मुजरा मुजाहरा हुआ है, शानदार तरीके से खेल हुआ है। किसी ने सोचा नहीं था कि यहां से मुंबई इंडियंस हार जाएगी, लेकिन एक कप्तान, अच्छा देखो आज आप लोगों को एक चीज और पता लगी होगी, कप्तान की सोच कितनी बड़ी होती है। एक कप्तान अपनी सोच से किस तरीके से टीम को डुबा सकता है, किस तरीके से अपनी टीम को उठा सकता है, यह आज आप लोगों को पता लग चुका है। यह सोच का ही रिजल्ट है कि राशिद का एक ओवर पड़ा है, 25 में 40 रन चाहिए हैं जब टिम डेविड अंदर आया। मैं सच बता रहा हूं, मैंने ये चीज नोट की थी, ये देखो मैं दिखा रहा हूं आप लोगों को, देखो ये दिख रहा है आप लोगों को 40 रन, ये देखो ये ये इधर ये 40 25 बॉल में ब्रैकेट में मैंने लिखा हुआ है टिम, ये मैंने जानबूझ के लिखा था, मुझे पता था ये बताना पड़ेगा क्योंकि बाद में इतना कुछ हो जाता ना याद नहीं रहता कि टिम डेविड जब अंदर एंटर करता है तो 40 रन चाहिए है 25 बॉल में। ये सोच का ही रिजल्ट था, अदरवाइज ये मैच नहीं हार सकते थे मुंबई यार। चार ओवरों में उनतालीस रन, चार ओवरों में 40 रन कितनी बड़ी बात है। ड्यू आया हुआ है, बॉल ग्रिप हो नहीं रहा है, राशिद बार बार हाथ से बॉल, रुमाल से बॉल साफ कर रहा है, बहुत डिफिकल्ट था। आशीष नेहरा कंसिस्टेंट लगा हुआ है भाई। भाई मैंने बोला था ये बात, आशीष नेहरा बनाएगा और अच्छा कप्तानी बनाएगा इसको। देखो बहुत ही मजबूरी होती है कोच की, अंदर आ नहीं सकता, अंदर एंटर कर नहीं सकता, टाइम आउट में ही आएगा, लेकिन वो बंदा बैठता ही नहीं है यार। और देखो shubman gill अगर कप्तानी में कुछ कर पाया ना आने वाले टाइम में, कुछ भी कुछ भी बेटर कर पाया, तो मुझे लगता है कि उसका बहुत बड़ा क्रेडिट आशीष को ही जाएगा, आशीष नेहरा को ही जाएगा। क्योंकि यार इतना मतलब एक ही टांग पे खड़े रहना ये कोई आसान बात नहीं होती भाई, ये बहुत बड़ी बात होती है। तो भाई लोगों ये मैच का पूरा ब्यौरा है, ये लाइव तो जाहिर सी बात है अपना ढाई घंटे का चलेगा, दो ढाई घंटे का चलेगा, तुम लोगों को पता ही है कम से कम। अब मैं मैसेज पढ़ने चालू करूंगा सब भाइयों के, तो लेकिन उससे पहले एक बारी लाइक और सब्सक्राइब दोबारा हो जाएं जितने भी नए भाई लोग हैं। और इस दौरान जिस भी भाई ने बिना कहे सब्सक्राइब और लाइक किया है उनका बहुत बहुत थैंक यू है भाई। हार्दिक पांड्या की ये जो कहानी है, ये रिजल्ट आज निकला है, ये कहानी कई दिनों से बन रही थी, ये रिजल्ट ऐसा ही डिजर्व करता था और जो आ, जो रिजल्ट आया है ये यही डिजर्व करता था। rohit sharma अच्छी पारी डिजर्व करता था, आ गई। जसप्रीत bumrah अच्छी बॉलिंग डिजर्व करता था, उसकी आ गई। shubman gill एक मैच जीत के आगे बढ़े, वो डिजर्व करता था और वो हो गया। तो ये कहानी कई दिनों से बन रही थी। जैसा आप सोचते हो ना भाई, देखो पब्लिक के सामने हंस के फोटो खिंचा लो, कुछ भी खिंचा लो, उससे घंटा फर्क नहीं पड़ता। तुम्हारे अंदर क्या पनपना रहा है ना, क्या पनप रहा है, पनपना रही ना, क्या पनप रहा है ना तुम्हारे अंदर, वो मैटर करता है। देखो आज तक दुनिया में ऐसा कोई लेंस नहीं बना, ऐसा कोई भी डीएसएलआर का कैमरे का लेंस नहीं बना जो अंदर क्या पनपना रहा है उसको क्लिक कर ले। कोई लेंस नहीं बना। लेकिन AB Cricinfo नाम का एक लेंस जरूर है, उसकी नजरों से देखोगे अच्छे इंसान को शायद ना पहचान पाऊं, लेकिन जो हरामजादगी कहीं भी दिखेगी, एक परसेंट भी दिखेगी, मुझे मेरी भी दिख जाती है। मैं भी बहुत बारी कई बारी गलत हो जाता हूं कई चीजों में, मैं भी अपने आप को शीशा के आगे खड़ा करता हूं, मेरी भी नजर, मैं भी अपने आप को इसी तरीके से बोलता हूं जब बोलता हूं तो, लेकिन मुझे वो हरामजादगी जरूर नजर आ जाती है। तो भाई लोग अब आगे बढ़ेंगे। अरे हमने वो तक वालों का रिकॉर्ड तोड़ा है क्या? कोई बता रहा है मुझे? ये फोन पे मैसेज आया हुआ है, हमने तक वालों का रिकॉर्ड तोड़ा है। क्या बात कर रहे हो तुम? मतलब हमने सात मिलियन वालों के गोडे लगवा दिए हैं? ऐसे करोगे तुम लोग अब? चलो थैंक यू सो मच भाई लोगों। आगे बढ़ने से पहले थैंक यू सो मच सबसे पहले तो अब मैं अब मैं तुम्हारे पास आ रहा हूं, ठीक है, मतलब मेरा हो गया है, अब मैं तुम्हारे पास आ रहा हूं, लेकिन आप लोगों को पैरी मैच को जरूर सपोर्ट करना है क्योंकि इन्होंने हमें सपोर्ट करा है। अब ये हमारे पूरे आईपीएल में स्पॉन्सर हैं। ठीक, मैं वैसे काला पहनता हूं लेकिन ये टी शर्ट भी इन्हीं भाइयों की है। हाँ, तो पूरा सपोर्ट कर रहे हैं ये लोग हमको। देखो मुझे पहनने के लिए कपड़े भी दिए हुए हैं, लेकिन मुझे तो कपड़े मिल गए हैं, तुम लोगों को क्या मिलेगा? तुम लोगों को जाना है, लिंक मैंने पिन में दे रखा है, ठीक है, कमेंट पिन में लिंक डाला हुआ है, ये यहाँ पे पिन किया हुआ है, जाना है और भाई साहब आप लोगों को डाउनलोड करना है, रजिस्टर करना है। ढाई सौ परसेंट का वेलकम बोनस मिलेगा अप टू दस हजार रुपए तक और एक सौ पचास रुपए की फ्री प्रेडिक्शन। खींच के रखो मीटर, ढील नहीं देनी है। अब मैं यहां पे रिफ्रेश कर चुका हूं आप लोगों के कमेंट, आ जाओ कमेंट रिफ्रेश करके मैसेज पढ़ेंगे आराम से। टांग ऊपर रख लूं? चलो जी टांग ऊपर रख लिया मैंने। लो भाई लोगों, थैंक यू सो मच। इजाजत है तो पानी और पी लूं एक घूट? चलो जी आ जाओ, पानी और पी लेता हूं बस, आ जाओ। गिल का इंटरव्यू, हाँ हाँ गिल का इंटरव्यू बताता हूँ। थैंक यू थैंक यू याद दिलाने के। गिल का इंटरव्यू अभी बता रहा हूँ भाई, अभी बता रहा हूँ। मैं नॉन स्टॉप बोला हूं पचास मिनट नॉन स्टॉप बोला हूं बिल्कुल, मुझे खुद नहीं पता मैंने क्या क्या बोला है, मैं भी बाद में देखूंगा। गिल का इंटरव्यू ले लो भाई। अच्छा मैन ऑफ द मैच कौन रहा है यार? अच्छा man of the match Sai Sudharsan ही बना है। आप लोगों को याद होगा मैंने मिड इनिंग में कहा था कि भाई ये पारी बहुत ही स्लो खेली है, लेकिन अगर गुजरात जीत गया, ये मेरे करेक्ट वर्ड हैं, मैंने कहा अगर गुजरात जीत गया, अगर गुजरात हार गया तो मैंने कहा फिर क्रिटिसाइज हो जाओगे तुम। लेकिन क्योंकि देखो मेरे हिसाब से यार हम मोहित शर्मा को दे सकते थे ये, भाई लोगों, हम मोहित शर्मा को दे सकते थे ये man of the match. Mohit Sharma ने क्या किया है? मोहित शर्मा ने चार ओवरों में बत्तीस रन देके दो विकेट। मुझे लगता है मोहित शर्मा, देखो मुझे संजू सैमसन की बात याद आ रही है दोपहर वाली। संजू ने अपना मैन ऑफ द मैच दे दिया आ, संदीप को। संदीप को इसलिए दिया, उसने ये कहा, संजू ने कहता अगर ये तीन ओवर अच्छे ना डालता तो मैं मैन ऑफ द मैच बन ही नहीं सकता था, तो इसी को मैन ऑफ द मैच दो भाई, मैं अपना man of the match dedicate कर रहा हूं इसको। दूसरी चीज क्या है, वो जो एक विकेट था ना भाई, जो उसने कैच पकड़ा, देखो वो कैच सीधा हाथ में नहीं गया है, वो बॉल यहां लगा है, पहले बॉल हिट किया है उसके इधर, वो चोट भी लग सकती थी लेकिन चलो अच्छी बात है नहीं लगी, कैच हो गया, वहां से मैच घुमा है। और जो उसने टिम डेविड को फिर ओवर डाला है, मुझे लगता है कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं यहां अनफेयर हो गया है। मोहित शर्मा को शायद ये मिलना चाहिए था क्योंकि ये स्कोर काफी नहीं था, ये स्कोर काफी नहीं था। चलो कोई बात नहीं, आगे आ जाओ, साई भी अपना ही भाई है, कोई दिक्कत नहीं। अब तुम सुनो हिंदी रूपांतरण मेरे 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 मेरी प्रिंसो का सुनो रे, मेरी प्रिंसो, मेरी प्रिंसो कहां गई मेरी प्रिंसो, ये आ गई मेरी प्रिंसो। हाँ, जिस तरह ओस आने पर, मेरी प्रिंसो कह रही है, इंटरव्यू दे रही है, जिस तरह ओस आने पर लड़कों ने धैर्य बनाए रखा, यह एक वह शानदार था। हमारे स्पिनरों ने जिस तरह से गेंदबाजी की, मैंने बता दिया उन्होंने आठ ओवरों में, मतलब साई ने और राशिद ने आठ ओवरों में सैंतालीस रन दिए हैं, ठीक है। जिस तरह से हमारे स्पिनरों ने गेंदबाजी की उससे यह सुनिश्चित हो गया कि हम हमेशा खेल में बने हुए थे। मतलब शुभमन कह रहा है कि हम ऑलवेज खेल में बने हुए थे, हम कभी भी गेम से एक्चुअली बाहर नहीं हुए थे। स्पिनर्स ने यह मेक श्योर करा था कि हम गेम में रहें हमेशा। यह सब अपनी नसों को थामने के बारे में था, नर्व्स को होल्ड करने वाली बात होती है। साई सुदर्शन के बारे में कहा है हमारे लिए एक अच्छा आ, मतलब आ, वो रहा है, उसने योगदान किया है टाइप। आ, हम सिर्फ दबाव बनाना चाहते थे और उनको गलतियां करने का इंतजार आ, करना चाहते थे। वो कह रहा है हम सिर्फ और सिर्फ, मैं दोबारा दोबारा क्यों बोल रहा हूं, मैं हिंदी में तो बोल रहा हूं। हाँ आगे <laughs> भीड़ एक चीज है, चाहे वह दिन का खेल हो या रात का खेल, हमेशा आती है। क्राउड के बारे में बोला है, हमेशा आती है और उन सभी प्रशंसकों को चिल्लाती है, प्रशंसकों को चिल्लाती है जहां हमारा समर्थन कर ले, मतलब क्राउड की तारीफ कर रहा है बेसिकली वो। आगे कहा है, मैंने सोचा था कि यह एक अच्छा स्कोर था, लेकिन हमने निश्चित रूप से वहां कम से कम पंद्रह रन कम बनाए। तो शुभमन, ए भाई शुक्र है किसी कप्तान ने तो यह बोला जीतने के बाद, हारने के बाद सब बोलते हैं टेन फिफ्टीन रन शॉर्ट।
वो पाकिस्तान का भूखी नंगी कौम का वो बबरी, सामने वाली टीम 12 बॉल पहले चेंज कर जाए, we are ten ten fifteen run short. अबे वो छह विकेटें हाथ में है उनके, 12 बॉल पड़ी हैं, तो अभी भी अरे वो असल में रट्टा मार के आता है। शुभमन गिल ने भाई कम से कम ये तो कहा है जीतने के बावजूद कि हम भैया शॉर्ट थे, 15 रन, वेरी गुड। आगे कहा है उन छठी गेंदों को मारना मुश्किल था क्योंकि विकेट अंत में थोड़ा धीमा हो गया था। तो विकेट भाई शुभमन का कहना है विकेट थोड़ी धीमी हो गई थी एट द एंड, लेकिन यार आसान नहीं था, ड्यू काफी ड्यू था, अच्छा खासा ड्यू था। वो टायर जो चलता है ना कैमरे वाला बग्गी वाला, उस पर अच्छा खासा ड्यू देखा जा रहा था। चलो भाई लोगों अब मैं मैसेज चालू करता हूं आप लोगों के। बस मजा आ गया भाई, स्वाद आ गया। मैं चाहता हूं कमेंट बॉक्स में ना एक एक बार दो दो शब्दों में अपनी फीलिंग बयान कर दो। जैसे मैं पंजाब में बैठा हूं, मतलब चंडीगढ़ मोहाली पंजाब में बैठा हूं, तो हमारे यहां बोलेंगे पंजाबी सिरा लाता बाई, और मुझे रबाडा की लाइन याद आ जाती है, सिरा लाता बाई। उसने पंजाबी में एक दिन बोला था, पिछले साल बोला था, अर्श को बोला था सिरा लाता बाई। तो भाई हमारे यहां तो बोलेंगे सिरा, सिरा मतलब मतलब कमाल कर दिया यार, ठीक है ना। इधर हरियाणा साइड में कहेंगे लठ गाड़ दिया भाई साहब। तो भाई तुम अपना अपना बताओ, एक एक दो दो वर्ड में बताओ भाई, ठीक है, एक एक दो दो वर्ड में अपनी फीलिंग शेयर करो। आगे बढ़ते हैं जी, सबसे पहले मैसेज उठाते हैं कहां से, बहुत सारे मैसेज होल्ड हो गए हैं, लेकिन कोई बात नहीं, हमें कौन सा जल्दी है, है ना, आराम से पढ़ेंगे सब भाइयों के, कोई टेंशन नहीं है। स्मिथ पैड भाई का सबसे पहले मैसेज है, वहीं से पढ़ते हैं। तो भाई बहुत सारे लोग कह रहे हैं फट्टे चक दिए हार्दिक की एमकेसी, नहीं एमकेसी वगैरह नहीं बोलनी है, मैं कभी भी गाली नहीं देता हूं किसी को, और छपरू गाली नहीं, छपरू भी मैं प्यार से बोलता हूं, जैसे मैं शुभमन को प्रिंसो बोलता हूं अपनी को, ठीक है, गाली नहीं देनी किसी ने भी, खास करके किसी मम्मी को, मम्मी की तो बिल्कुल नहीं करना है किसी ने भी, ठीक है, प्लेयर है वो, ऐसा नहीं करना है बिल्कुल भी। देखो मजाक यार दोस्तों को भी तो हम बहुत कुछ बोलते हैं ना, लेकिन मम्मी की गाली थोड़ी ना देंगे। पिछले साल भी मैंने एक चीज बोली थी, शुभमन गिल की सिस्टर के बारे में बहुत ही नीच लोगों ने नीच बातें करी थी, वो नहीं करनी थी जब आरसीबी के खिलाफ वो मैच जीत गए थे, तो मैं अभी भी यहां कह रहा हूं वो नहीं करना भाई, ठीक है, ये नहीं करना बिल्कुल भी। चलो आगे बढ़ते हैं, चलो जी मैसेज आने दो। स्मिथ पैड भाई कह रहे हैं पाब्लो कहता है मेरा एल जीतने दूंगा तुझे। ग्रेट नेहरा जी, नेहरा जी ग्रेट है जी, नेहरा जी ने कमाल कर दिया, नेहरा जी ने कमाल कर दिया, तबीयत खुश कर दी भाई, हरी हरी कर दी तबीयत यार, मजा आ गया यार भाई, क्या मैच हुआ यार भाई, सीरियसली मजे आ गए भाई यार। अभी तो बयान नहीं कर पा रहे, हालांकि मैं तो देखो बोल चुका हूं पूरे मैच में। काल भैरव भैया, it's okay to be unique, yo bro, it's okay to be unique. Cobra भाई, ओ कोबरा किद्दा, पहले पंजाब का एक्सपीरियंस शेयर कर अपना, पंजाब में आया है कैसा रहा, खाना पीना बता भाई, ग्राउंड कैसा है। देख मैं यहाँ लोकल हूं, मैंने ग्राउंड, मैं तो ग्राउंड शायद मैं तो फ्री टाइम में जाऊंगा जब मैच नहीं होगा, वैसे घूम के आऊंगा कभी, मैचेस के दौरान तो जा नहीं पाऊंगा, तुम्हें पता ही है। कोबरा भाई कह रहे हैं लोहा गला देंगे, हे, हे, पानी जला देंगे, हे, हे, हार्दिक की जी मार देंगे। भाईजान एग्जीक्यूट नहीं हुआ कैप्टन हार्दिक कौवा पांड्या जी से। बर्बादी की शुरुआत हो गई है, इससे ज्यादा सेटिस्फाई मैं कभी नहीं हुआ, सीरियसली मैं भी कभी नहीं हुआ। पता नहीं यार मेरे को पता नहीं ऐसा हमें क्यों महसूस हो रहा है कि देखो मैं सच बता रहा हूं, आईपीएल सत्रहवां सीजन है ये आईपीएल का, सोलह साल बीत गए हैं, सत्रहवां चल रहा है। आज तक मुझे कभी भी किसी टीम के हारने पे इतना इतना खुशी नहीं हो रही है। देखो मेरी अपनी टीम गुजरात भी नहीं है, मेरी अपनी टीम मुंबई भी नहीं है, पर मैं क्योंकि गुजरात को जिस दिन ये शेड्यूल आया था उसी दिन बोलना चालू करा था, shubman gill को पूरी सपोर्ट है भाई, पूरी सपोर्ट मतलब पूरी सपोर्ट। और गुजरात अपनी 60% पोटेंशियल पे खेला है बाय the way. बहुत सारे उनको बैटिंग में भी चेंजेस करने हैं, अप्रोच में भी चेंजेस करने हैं। बॉलिंग ने कहीं ना कहीं यह बताया है कि इतनी बुरी नहीं है, अगर नेहरा जी की सुनोगे तो काम कर जाओगे। और मोहित तो यार बहुत ही पका हुआ चावल है, मोहित कोई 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 कच्चा खिलाड़ी थोड़ी ना है। Mohit by the way Mahendra Singh Dhoni का ही है, ये महेंद्र सिंह धोनी का ही सिखाया हुआ है। स्टार्टिंग डेज सुनो, देखो जिसकी ट्रेनिंग अच्छी होती है ना वो आगे चल के भी कभी बिखरता नहीं है। आगे कोबरा ने कहा है रोहित कैप्टन था, मेरा रन बना दिए ड्रीम इलेवन में, जितवाए दिया मेरे को। अरे कॉन्ग्रेचुलेशन भाई, हैशटैग rohit sharma। rohit sharma के लिए तो मुझे लग रहा तुम लोग सब खुश हो, है ना, rohit sharma के लिए तो खुश हो। और ये मैंने देखो कितनी अच्छी कटिंग लगाई है, एक लड़का लेके खड़ा हुआ था ये बैनर, तो मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत ही मुझे एक्साइट किया। शर्मिष्ठा मुखर्जी, तिलक ने बड़े सफाई से छपरी का बैंड बजा दिया। मुझे तो बाद में महसूस हुआ, तुम्हें तो पहले ही पता लग गया था। Thank you भाई ये बताने के लिए। बावन संधू, पाजी पाकिस्तान वाले कह रहे हैं कम स्टाक ने 24 करोड़ च किता, रोफ ने 500 करोड़ च कर देना, 500 करोड़ च कर देना सी। नहीं पाजी, हाँ 500 च कर देना सी, सही गल है। ये भाई हमारा पंजाबी में मैसेज कर रहा है, संधू भाई, संधू भाई कह रहे कह रहे वो पाकिस्तानी बोल रहे हैं, जो काम मिचेल स्टार्क ने 24 करोड़ में किया है ना, मतलब सुताई करवाने वाला, कह रहे हमारा हारिस टेपिया तो 500 रुपए में कर देता, जलीली तो होना था। पॉइंट तो है बॉस तुम्हारी बात में। अवधेश शर्मा, डरा हुआ कप्तान मैच नहीं जीत सकता है भी भाई। Thank you भाई, मेरे ही मतलब जाहिर सी बात है तुमने पहले मैसेज कर दिया था, मैं तो सैंतालीस मिनट पचास मिनट का ज्ञान पेल के मैसेज पढ़ने चालू करा है मैंने, यही मैंने लाइनें बोली थी भाई। डरा हुआ, देखो डरा हुआ, डरा हुआ इंसान कभी कप्तान नहीं हो सकता, लीडर तो बहुत दूर की बात है।
भाई लोगों, कप्तान में और लीडर में बहुत बड़ा फर्क होता है। ये दो चार पांच मिनट में बताने वाला फर्क है नहीं है, इसके लिए अलग से आधे घंटे की वीडियो चाहिए। लीडर क्या क्या करता है, कप्तान क्या क्या करता है। अभी ये कप्तान भी नहीं बना है अच्छे से और ये लीडर बनने की कोशिश कर रहा है। सुमित अहलावत, छपरू जलील होना तो ठीक, बट फीलिंग फॉर रोहित। नहीं नहीं, रोहित के लिए क्या फील हो रहा है? रोहित के लिए कोई नहीं, रोहित तो अच्छा खेला है, बैटिंग अच्छी करी है rohit sharma ने। ये भाई साहब का, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस वाले चचा का मुंह नीचा हो गया, एक का मुंह नीचा हो गया, एक का मुंह ऊपर हो गया, एक को आंखें नीचे करनी पड़ी हैं, एक को भगवान याद आ गए। तब तुम्हें भगवान याद नहीं आए जब तुम अपने बड़े भाई की बेइज्जती कर रहे थे। छोटा सा एग्जांपल लेता हूं भाई, मैंने अपनी प्रोफेशनल एडिटिंग जिनसे सीखी है ना, वो आज भी मुझे फोन करके, मैं हालांकि बहुत दिनों से उनसे मिला नहीं हूं, कॉन्टैक्ट नहीं है रेगुलर, मैं सिर्फ रिस्पेक्ट की बात बता रहा हूं। अगर वो मुझे फोन करके अभी भी बोलेंगे ना कि भाई वहां फला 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 जगह पे आ जा, काम है, मैं मना नहीं कर पाऊंगा। क्यों नहीं कर पाऊंगा पता है? मुझे उन्होंने इस काबिल बनाया है कि मैं अपना घर चला सकूं एडिटिंग करके। समझ में आ रही है कहानी तुमको? तो बड़े भाई की इज्जत नहीं कर पाया। अरे बहुत खिलाड़ी इधर से उधर होते हैं यार, ये बिजनेस है, पता है हमें भी आईपीएल, लेकिन एक आंखों की शर्म तो होती है ना। आंखों की शर्म ये थोड़ी ना होती कि चलो गले पड़ जाओ, फोटो खिंचा लो। अब ये shubman gill के गले पड़ता घूम रहा है मैच खत्म होने के बाद। मैं तो लाइव देख रहा हूं यहां, अब बंद किया है मैंने तो थोड़ी देर पहले, और ये स्टार स्पोर्ट्स तो अभी तक चल ही रहा है मेरे पास। ये थोड़ी ना इज्जत होती भाई। संधू पाजी ने फिर लिखा है, आज तो कह सकते हैं भाई हार्दिक शुभमन के हेल्प पे। भाई चलो आप कह लो, मैं क्या बोलूं इसमें। सूर्यकांत वर्मा सर मजा आ गया, श्री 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 हार्दिक जी ने बिल्कुल वेस्ट, बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं किया। इसे कहते हैं स्नेक भी मर गया, मतलब सांप भी मर गया और लाठी भी नहीं टूटी। बिल्कुल बिल्कुल सही बात है भाई, बिल्कुल, मतलब इतनी इतनी सही बात करी आपने, मैं इसमें ऐड नहीं कर सकता कुछ भी। ये बिल्कुल वैसा ही हुआ जैसे देखो हम तो मजाक में बातें कर रहे थे यार, ऐसा हो जाए रोहित की पर, और हम लोग ना यहाँ एक्चुअली डिसाइड नहीं कर पा रहे थे सारे, हम क्या डिसाइड नहीं कर पा रहे। मैंने कहा यार ऐसा कैसे हो सकता है, रोहित अच्छा खेल ले, bumrah अच्छा खेल ले और मुंबई मैच हार जाए। मैंने कहा ये तो नहीं हो सकता। लेकिन हार्दिक कह रहा रुको मैं करवा के दिखाता हूं तुमको, मैं अपने से आगे टिम डेविड को भेजता हूं, रुको भाई तुम क्या कर रहे हो तुम यार, मैं अभी करके देता हूं।
Sachinanand Sahu, Nehra was twelfth man of GT, इसको आईसीटी का कोच बनाओ। भाई मैं तो ऑलरेडी पहले बोल चुका हूं, और आशीष नेहरा को ऑफर हुआ है, ऑफर हुआ था टी ट्वेंटी का कोच के लिए, आशीष नेहरा ने मना कर दिया, बस मना कर दिया तो कर दिया भाई, अब क्या बोले। लेकिन बिल्कुल भाई वो बंदा यार वो कुर्सी पे नहीं बैठता भाई, वो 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 वाला कोच नहीं है, कुर्सी पे बैठ गया जो करना है कर लो, मैच हारने के बाद मैं बाबूजी बन के इनकी सबकी मीटिंग लूंगा, नहीं, वहीं ठीक करता है चीजों को, जो चीजें ठीक हो सकती हैं वहीं कर रहा है भाई वो बंदा। बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया। राहुल पाटिल, एक विकेट से पीछे से मैच, एक विकेट एक विकेट के पीछे से मैच बदलता है माही भाई, और दूसरा ग्राउंड के बाहर से। वैसे रितु कल ज्यादा दिखाया, रितु कल ज्यादा दिखाया, मतलब वो मैच में, चलो ठीक है वो तो जितना दिखाया, पहले हाफ में थोड़ा माही भाई ज्यादा दिखा रहे थे, और माही भाई को तो दिखाएंगे ही ना यार, वो प्लेयर ही इतना बड़ा। नहीं नहीं ये बात बिल्कुल ठीक है, एक विकेटों के पीछे से मैच बदलता है और एक विकेटों पे आके ही नहीं दे रहा है, पूरा मैच बदल गया तब विकेटों पे आया है। बेसिकली देखो देखो एक चीज समझो, दो चीजें थी आखिरी ओवर में, या तो हार्दिक पांड्या छक्का मार दे पहली बॉल पे जो उसने मारा, हार्दिक पांड्या ने दूसरी बॉल पे चौका मार दिया, मार दिया, या तो वो तीसरी बॉल पे भी छक्का मार देता, देन गेम ओवर, फिर हार्दिक हीरो बन जाता, हीरो बन जाता, लेकिन गलती तो सेम ही रहती, तब भी सेम ही रहती। रिजल्ट आपकी गलती को सही नहीं करता, गलती गलती ही रहती है। वो डिसीजन गलत था मतलब गलत था, छक्का वैसे लग सकता था तीसरी बॉल पे, लेकिन ऐसे कैसे लगे? AB Cricinfo नाम की एक पनौती जो बैठी है, बैठी है भाई साहब, जड़ों में बैठी है, ऐसे कैसे लग जाए? अमित चिकारा, अली मंडोला पाईजान जी पाईजान, first super chat, thank you bro, love your content, perfect match. Rohit के रन आ गए, जसप्रीत bumrah की परफेक्ट बॉलिंग और छपरी पिल गई है, यही चाहिए था भाई हम सब लोगों को। Thank you so much, thank you. Arpit Patel, छपरी बोला होगा कोई टाइम वेस्ट नहीं करेगा आज, करा नहीं, किसी ने भी नहीं करा। 43 पे रोहित, 43 पे रोहित गया, रोहित कह रहा चलो यार बहुत हो गया, उस्ताद जी ने कहा टाइम वेस्ट नहीं करना। ब्रेविस कह रहा है यार भाई देखो मैं भी यार देखो उस्ताद जी के नीचे खेलना है तो मैं भी नहीं करूंगा वेस्ट ऑफ टाइम, तो सारे निकल लिए एक एक करके। आयुष कुमार, भाईजान जो हमने चाहा वही हुआ, bumrah ने विकेट ले ली, रोहित ने रन बना लिए, मुंबई मैच हार गया और छपरी की बदनामी भी हो। <laughs> चपरी की बदनामी भी हो गई, तो मजा ही आ गया आज तो। देखो या तो वो अपने नंबर पे आता, अपने नंबर पे आके बैटिंग करता, मैच हार जाते, फिर शायद इतना ना होता। ये जो इसने उड़ता हुआ तीर, देखो उड़ता हुआ तीर जा रहा था यूं, इसने कहा अरे भाई रुको, इधर कहां, इधर आओ जरा पीछे, वो इसको बोलते हैं उड़ता हुआ तीर लेना। कोबरा भाई, कोबरा हंस रहा है, इससे जबरदस्त कुछ नहीं हो सकता। रोहित के रन, bumrah की विकेट लेना, चपरी का हारना, बेड़िया भे, भेजूंगा लटक लटक जाना उस पे। देखो एक एक बेड़िया तो आज हमको गिफ्ट करना चाहिए वैसे खुशी में। निखिल अवस्थी, आईपीएल में कोच का ऑक्शन हो तो नेहरा जी सबसे महंगे बिकेंगे। ये ये सही बोला है भाई यार, वैसे ना होना चाहिए ये भी, कोचेस के भी ऑक्शन कराओ भाई साहब, नेहरा जी के लिए भाई साहब गले पकड़ लेंगे लोग। हाँ, उन्नीस ओवर से पहले स्पेंसर को नेहरा जी ने सब टिप्स दिए, वो ही मैच का टर्निंग पॉइंट था। मैंने पीछे पिक्चर दिखाई है, एक एक पिक्चर लेके बात करी है हमने। नेहरा जी को हंड्रेड परसेंट पता था ये मैच या तो स्पेंसर मरवा देगा, एक्सपीरियंस नहीं है उतना, या फिर ये मैच निकलवा देगा। इसीलिए वो बंदा भाई वो पानी भी पी रहा है, उसको पानी भी, तू पानी पी ले, कुछ कर ले, मेरी सुन तू, वो यूं ही करता रहा, ऐसे पानी पी रहा वो ऐसे करके पीते पीते भी यूं यूं कर रहा है, वो पानी भी नहीं पीने दे रहा था नेहरा उसको, कह रहा भाई तू बाद में कर लियो जो करना, मेरी सुन ले पहले ध्यान से, क्योंकि कहीं ना कहीं तो यार देखो नेहरा जी भी कितनी फोटो खिंचा ले हंसते हुए, अंदर तो जो चीज थी ना वो तो थी ना भाई, वो तो होना ही था। वरुण शर्मा, बधाई हो एबी मेरे भाई, तेवतिया का कैमियो भी क्रूशल था, बहुत क्रूशल था एक्चुअली, बहुत ही क्रूशल था भाई। Gujarat used every resources, what a team, what a team win. नहीं भाई देखो इसमें तो हर इंसान का रोल है, छोटा छोटा रोल रहा। हालांकि देखो आ, मुझे लगता है रिद्धिमान साहा को थोड़ा और और अच्छा खेलना था, बट चलो ठीक है। बट मेरा ये है ना, आउट हो जाओ ना तो बोले मत खराब करो दस बारह, वो थोड़ा सा रहता है। बाकी बिल्कुल यार बहुत बहुत इस इस टीम की तो यार एग्जाम्पल दिए जाते हैं कि माहौल बहुत अच्छा है इस टीम का। बाकी जिन्होंने पता नहीं ये गुजरात से लेके गए हैं किसी को एक को, हाँ हाँ हेलीकॉप्टर से मंगवाई है, एंट्री करवाई है। <laughs> पह, ये पहली टीम है मुंबई जिन्होंने इतने सारे पैसे दिए हैं जलील होने के लिए। कोई बात नहीं, हो लो भाई, अपनी अपनी किस्मत है भाईजान, हम क्या करें। मजा बहुत आ रहा है आज, आज तो नहीं मुझे नींद आती, मैं तो नहीं सोता आज। मुझे तो लग रहा है भाई मैं अभी गाड़ी, मैं ये लाइव खत्म करके रात को दो बजे गाड़ी लेके निकलूंगा चंडीगढ़ की सड़कों पे। मैं सच बता रहा हूं, मैं मटका चौक पे जाके ठुमके लगा के आऊंगा दो चार, सामने डीएसएलआर रख लूंगा, उधर मैं ठुमके लगा के आऊंगा भाई, मैं बता रहा हूं तुमको। अरे बहू, अबे यार मतलब यार जो मुंह से निकला वही हो गया।
फाइनली आज एक दिन है जिसमें हमारी दोनों प्रेडिक्शन अच्छी हुई है। वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, बहुत मजा आ गया। राघव गोयल, आज तो भैया जेन्युइनली दिल से खुशी हुई है। चलो थैंक यू भाई, तुमको खुशी हुई है, बहुत अच्छी बात है। रमनूर सिंह, दुनिया हिलाने वालों की हिला दी दुनिया। यस, रोहित सर ने रन भी बना दिए। आज सबका एक ही कहना है, रोहित ने रन बना दिए, bumrah सर की विकेट भी देख ली और कौवे की भी बच गई। और क्या चाहिए? कुछ नहीं चाहिए भाई। हमारी तो जिंदगी में सारी खुशियां आ गई हैं भाई। आज हमें बस एक world cup और मिल जाए रोहित की कप्तानी में, बस फिर हम अपने पीठ पे पत्थर बांध के नदियां में कूद सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर कुणाल, कुणाल भाई कह रहे हैं भैया आप इतना मेहनत कर रहे हो। नहीं यार मैं अकेला नहीं कर रहा हूं, तुम लोग भी कर रहे हो। देखो यहां पे अभी डेढ़ घंटा और एक घंटा हो गया है, एक घंटा दस मिनट हो गई है भाई लोगों को वेट करते हुए। डेढ़ घंटा और वेट करेंगे। हमारे यहां तो तीन घंटे के बाद भी ना मुझे बोलते हैं लड़के, अरे भैया थोड़ी देर और लाइव कर लो। तो हमारे यहाँ तो भाई मेहनत वो भी कर रहे हैं, मैं तो कभी भी अपना वो नहीं बजाता भाई, मैं मैं करता नहीं हूं कभी भी। चलो थैंक यू यार, अगर आपको ऐसा लग रहा है भाई कुणाल भाई। देखो मैं थोड़ा सा मोडेस्ट होने की कोशिश कर रहा हूं, समझा करो तुम यार थोड़ा, हाँ मतलब मैं हम्बल होने की कोशिश कर रहा हूं मैं, दिख ही रहा होगा तुमको मेरी आंखों में देखो। हाँ भैया आप इतनी मेहनत कर रहे हो कि आपने तीन दिन से येलो वाला टी शर्ट पहना है, गुड डेडिकेशन। आपकी लाइफ देख के दिल सुकून मिलता है। भाई ये पैरी मैच वालों का है, हाँ हमारे ऑफिशियल वो हैं, स्पॉन्सर हैं, इसलिए पहना हुआ है भाई वो। हाँ, ये मत सोचना मुझे मुझे चेंज करने का टाइम नहीं लग रहा है, बहुत सारी टी शर्ट है मेरे पास ये वाली, हाँ वो चेंज कर लेता हूं मैं। थैंक यू सो मच पाजी, थैंक यू. अर्पित भाई कह रहा है रोहित भी लाइक, चार चवन्नी घोड़े पे छपरी मेरे हो, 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 हो। आगे नहीं बोलना। कोबरा भाई, घमंड करने वालों के ऊपर ऐसा ही ऐस घमंड करने वालों को ऊपर वाला ऐसे ही कुचलता है, हंड्रेड परसेंट। मैं आज भी, तुम लोग मुझे बड़ा बड़ा यूट्यूबर बोलना चालू कर दिए हो, मुझे पराया पराया लगता है। मेरे को आज भी वो पहले अपने बारह तेरह लोग याद हैं जो हमारे लाइव स्ट्रीम में आते थे। 2021 का आईपीएल, पहले उस पहले आईपीएल में हमारे पचास बावन लोग आए थे एक लाइव में, पचास बावन लोग आए थे, मेरी फट गई थी, अबे यार इतने सारे लोग, क्योंकि बारह तेरह चौदह अठारह आते थे ना, तो उस मैच में पचास लोग आ गए भाई। और आज देख लो तुम सबके सामने भाई पचास हजार लोग भी, आज पचास हजार लोगों ने टच किया है। और हमारा तो वीडियो के ऊपर वो नंबर चलता है, बाद में आप देखोगे तो पता लग जाएगा। थैंक यू यार भाई लोगों, मेरा तो क्या ही है इसमें।
तो मैं वही कह रहा हूं भाई, वो घमंड नहीं होना चाहिए, वो घमंड नहीं होना चाहिए। घमंड से याद आया एक्चुअली, और जिनको घमंड होता है एक की आंखें नीचे एक की ऊपर। पृथ्वी पृथ्वीराज देसाई भैया बोला था ना होम टीम जीतेगी, भाई ये मत करो, होम टीम जीतेगी सिर्फ देखो इस होम टीम जीत रही है, होम टीम जीतेगी से मतलब परफॉर्मेंस को तो तुम लोग बिल्कुल साइड में कर देते हो ना यार। ऐसे तो मैं कल कह रहा हूं आरसीबी को जीतना चाहिए, और अगर आरसीबी जीत गई ऐसा थोड़ी ना है कि फिर से होम टीम को, वो ठीक है हो जाता है कई बारी वो, लेकिन पूरे आईपीएल में ऐसा नहीं होगा। आगे तुमने कहा रोहित भाई के लिए खुश हूं, जिस हिसाब से छपरी ने रोहित के साथ किया फील्डिंग में, and captaincy love you bro, captainship love you bro, thank you भाई। कैप्टनशिप का तो पता नहीं, लेकिन हाँ ये मैंने इसलिए लगाया हुआ था स्पेशली कि यार बस हो गया, पूरा हो गया, मजा ही आ गया, जिसने जो किया हो गया भाई, पूरा हिसाब हो गया, वहीं के वहीं हिसाब हो गया भाई। आनंद वत्स, ये कितना बड़ा, ये कितना बड़े वाला है जो जस्सी को फर्स्ट ओवर नहीं दी। यार ये शायद ना पीटरसन ने भी बात बोली है, ठीक है, पीटरसन ने भी, उसके भी ट्विटर पे बयान वायरल हो रहे हैं काफी। एक तो उसने ये कहा है कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि इसने दो ओवर डाले हैं। उसने एक्चुअली कहा क्या है पीटरसन ने, उसने ये कहा, वो बड़ा बेबाक आदमी है बाय द वे, खेलता भी ऐसा ही था, बोलता भी ऐसा ही है, हमारे वालों की तरह नहीं है कि खरी बात ना बोले। उसने बोला है कि हार्दिक ने दो ओवर डाले हैं, पहली बात तो इसने जस्सी को ओवर नहीं दिया, मुझे समझ नहीं आ रहा। दूसरा इसने दो ओवर डाले हैं, उस टाइम दो दो डाले हुए थे इसने। कहता 25 बार क्राउड इसको बू कर चुकी है। कहता मुझे समझ नहीं आ रहा है कि लास्ट टाइम इंडिया में इंडियन प्लेयर को बू कब किया गया था। लास्ट टाइम मुझे लग रहा है शायद किया ही ना गया हो। हम हम तो वो हम तो वो कंट्री हैं भाई, यस और नो कर देना आप लोग, हम तो वो इंडियन हैं, हम तो वो कंट्री हैं, हमारी इंडियन टीम को एबी डिविलियर्स कूट रहा है और लोग एबी डिविलियर्स के नारे लगा रहे हैं। हम वो वाले हैं, क्यों नारे लगा रहे हैं? क्योंकि वो खेल इतना अच्छा रहा था, बेबस कर दिया था उसने हमारी टीम को। हम तो वो वाले हैं भाई। आनंद वत्स, अच्छा आनंद का ही मैसेज है, ठीक है। रौनक जैन, गिल्लू भाई ने हार्पिक को टॉयलेट में डाल दिया, यो ब्रो।
वरुण शर्मा भाई कह रहा पाब्लो पाब्लो पाब्लो, हमारा पाब्लो, हमारा पाब्लो, हमारा पाब्लो। पीयूष कतियाल पाजी क्या मतलब छोटू से कोलैब करके आपको स्क्रिप्ट पहले ही मिल गई है? <laughs> मेरे को कोई स्क्रिप्ट नहीं मिली है, मैं एक एक उस पे चलता हूं, वो होता है ना, जैसे मैंने माही भाई से एक ही चीज सीखी है, किसी भी काम को करने का बेसिक क्या होता है, प्रोसेस क्या होता है, ये दो चीजें मैंने सीखी उस इंसान से, और तो कुछ सीख नहीं सकते थे, ये दो ही सीखी है, यही अपनी जिंदगी में अप्लाई करी है। दूसरी चीज मैंने एक और सीखी, ये सीखी नहीं है मैंने, ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। अगर तुम अपने काम के लिए भाई अगर आ, आखिर मतलब नेक्स्ट लेवल वाले ईमानदार हो ना बॉस, आपको कितनी तरक्की मिलेगी मैं आपको बता नहीं सकता हूं। बस इतना कहूंगा भाई, जिन भी भाई लोगों की नौकरी कर रहे हैं, कोई पढ़ाई कर रहा है, कोई छोटी मोटी अपनी दुकान चला रहा है या कुछ और कर रहा है, कुछ जिंदगी में नहीं बन रहा ना, घबराना मत, लगे रहना। एक है जो तुमको देख रहा है। नेक्स्ट लेवल की ईमानदारी रखोगे ना बॉस, एक चुटकी में कहानी बदल बदल दी जाएगी। वो ऐसा कलाकार है। बस ये मेरी बात हमेशा याद रखना। और इसमें तुम कौन से धर्म से आते हो इससे फर्क नहीं पड़ता, ये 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 सब उस पर अप्लाई होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हाँ, पीयूष कत्याल का पूरा मैसेज पढ़ लेता हूं। पाजी क्या मतलब छोटू से कोलैब करके <laughs> आपको स्क्रिप्ट पहले ही मिल गई। रोहित का स्कोर एग्जैक्ट प्रिडिक्ट कितने दिन से लास्ट बॉल होते ही छपरी निकला एंड वही ट्रेंडिंग। लास्ट बॉल होते ही छपरी निकला, लास्ट बॉल वाला तो मुझे पता नहीं है कि क्या ट्रेंड हुआ क्या नहीं, लेकिन हाँ रो, रोहित का लग रहा था यार देखो चालीस पैंतालीस तो करेगा और अच्छे स्ट्राइक रेट पे करेगा। मेरा मानना था 144 के स्ट्राइक रेट से करेगा, लेकिन रोहित का अगर आप लोग स्ट्राइक रेट देखें कितना है, मेरे ख्याल से 144 से ऊपर है। कहाँ है ये रहा 148 का। तो मैंने सिर्फ रन नहीं प्रेडिक्ट किया था, मैंने स्ट्राइक रेट भी प्रेडिक्ट किया था भाई the way. तो थैंक यू सो मच पाजी। हो जाता, तुक्का है भाई पाजी, तुक्का है ये, लग तुक्के होते हैं, प्रेडिक्शन कुछ नहीं होती, तुक्का होता है। कोई प्रेडिक्शन नाम की कोई चीज नहीं है, तुक्का होता है सब। हम हम हमें कौन सा हाथ देखना आता है भाई, हम कौन सा वो है कि पूरे ग्रह गुरु मिला के प्रेडिक्ट करें। प्रणव भाई कह रहा है परफेक्ट मिसमैनेजमेंट बाय 33, मतलब Hardik Pandya and Boucher, no waste of time by anyone in this match. जहां बात करनी वहां खुद बोल, जहां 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 बैट करनी वहां खुद बोल कर गया तीन में तीस। I am MI fan sadly. Pranav भाई बुरा लगा मुझे यार, तुम एम आई फैन हो यार, देखो सैड हो तुम यार भाई, I can understand bro, but क्या करें।
rohit sharma तो मुंबई इंडियंस की इस मैनेजमेंट के लिए निकम्मा कप्तान है ना, निकम्मा है ना। मैं बताता हूं ना कैसे, 10 साल में 5 ट्रॉफी, क्या है ये? इनको 10 साल में 12 चाहिए थी एक्चुअली, क्योंकि देखो लालच की सीमा नहीं होती ना, बस वही था। 10 साल में 5 ट्रॉफी, <laughs> हमारा हार्दिक तो 5 साल में 8 जिता देगा, देखना तुम अभी आगे आगे क्या होता है। शाह, शाहरियार, शाहरियार कूल, हार्दिक पांड्या का करियर ओवर आज। नहीं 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 नहीं, ऐसे करियर वरियर नहीं ओवर होता मेरी जान। भगवान हार्दिक की आत्मा को शांति दे। <laughs> ओ भाई यार क्या है ये। हिमांशु नेगी, भैया आपका टोटका काम करने लग गया है, लग रहा है। मेरा कोई टोटका नहीं है, हाँ मेरा कल आरसीबी को जिताना है मुझे, ठीक है, हाँ कोई टोटका नहीं है मेरे पास। रमनूर सिंह, मजा आ गया पाजी, शुभमन गिल की कमाल कैप्टनसी। भाई मुझे लगता है शुभमन गिल की जब आप कप्तानी की तारीफ करते हो ना, नेहरा जी का नाम जरूर लिखा करो, बिकॉज मुझे ऐसा लगता है वो बंदा क्रेडिट डिजर्व करता है। मैंने 2022 में, 2023 में ये बात बोली थी, और ये जब हार्दिक इधर चला गया ना मुंबई में, मैंने तब भी ये बात बोली थी, बॉस आप हार्दिक पांड्या की तो बात करते हो कि उसने ट्रॉफी जीती है गुजरात में, लेकिन हार्दिक को वो पीछे बाउंड्री पे खड़ा करके जो बातें समझाता रहता था उसको शायद सब लोग भूल गए हैं। समझ में आ रही है बात? ये बात मैंने बोली थी इस ऑक्शन के बाद, हार्दिक को मुंबई इंडियंस में कोई बाउंड्री लाइन पे खड़ा होके समझाएगा नहीं, वो आशीष नेहरा ही है भाई इकलौता। बाकी 9 टीमों में कोई ऐसे नहीं है, इतना एक टांग पे कोई खड़ा नहीं रहता ब्रदर, सिर्फ हार्दिक पांड्या खड़ा रहता है। आगे तुमने लिखा पाब्लो और मोहित की कमाल की बॉलिंग, एक्चुअली आशीष नेहरा सर की क्या ही बात है, बिल्कुल एकदम हंड्रेड बैंग ऑन, बिल्कुल सही लिखा। नगमा, हार्दिक का करियर ओवर, नगमा नहीं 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 नहीं, नगमा ऐसे कैसे, अभी तो बहुत बहुत नगमे गाने हैं उसने, अभी तो एक ही नगमा आया है, अभी तो देखो तुम 13 नगमे और पड़े हैं अभी। सागर विर्क पाजी, I know हार्दिक लिकबल है नहीं है, इन्ना अगेंस्ट नहीं हो सकते, इन दी एंड इंडियन है। नहीं नहीं पाजी, करतूत गंदी की है, ना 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 पाजी, आ नहीं, ए नहीं गल पाजी, आप मेरे से डिसएग्री हो जाओ, ना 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 ना, ये इंडियन की और पाकिस्तानी की बात नहीं चल रही यहां पे। मैं इंडियन हूं, मैं हरामजादगी करूं, आप सपोर्ट करोगे मेरे को सिर्फ ये बोल के कि इंडियन है? इंडियन होना ही गलतियों पे पर्दा नहीं डल सकता पाजी, सॉरी सॉरी सॉरी। एमआई हार्दिक की वजह वजह तो नहीं, डर के हारी है, सिंगल नहीं ले रहे थे।
पाजी बहुत गलत आप प्रेडिक्ट कर रहे हो। हार्दिक ने आज कायरता दिखाई है, हार्दिक डरपोक कप्तान साबित हुआ है आज के मैच में। आप बोल रहे हो कि हार्दिक की वजह से तो नहीं डर के हारी है, अरे हार्दिक खुद डर गया, आया नहीं। आप मुझे जवाब दो, टिम डेविड की जगह क्यों नहीं आया वो? 25 में 40 चाहिए था ब्रदर, 25 में 40, वो डरपोक डर गया वो अंदर बैठा बैठा। और रही बात सिंगल नहीं ले रहे थे, तो ये बात उसको नहीं पता थी कि वो सिंगल नहीं ले रहे हैं, उसको ये बात नहीं पता थी राशिद का एक ओवर पड़ा है और वो टिम डेविड स्ट्रगल करेगा। टूटा है हार्दिक का घमंड। एक्चुअली सॉरी सॉरी विर्क पाजी, ये नहीं चलेगा गल। करण पाजी, काश आज अगर अपना गिरधारी होता तो ये ना होता। नहीं नहीं, गिरधारी था, गिरधारी अपने रन बनाने थे, वही हम चाहते थे, वही हुआ है। Smith Pat, great performance by whole Gujarat team, panic नहीं हुई टीम भाई, ग्रेट। नहीं नहीं देखो सुनो, गुजरात इसलिए पैनिक नहीं हुई, गुजरात इसलिए पैनिक नहीं हुई, उसका एक रीजन है। गुजरात को कोई फर्क नहीं पड़ता, घंटा फर्क नहीं पड़ता उनको, वो टीम रेडी है 10वें नंबर पे रहने के लिए भी। उन्होंने जब शुभमन को कप्तान बनाया, मैंने इनके ओनर का एक इंटरव्यू सुना था, मैंने उसका 3-4 बार जिक्र कर लिया, आज फिर जिक्र करता हूं। उस इंसान ने कहा कि भाई हम फ्यूचर देख रहे हैं, हमें ये टेंशन नहीं है कि हम इस साल कहीं नीचे रह गए तो क्या होगा, नहीं, उनको कोई टेंशन नहीं है, वो बिल्कुल फाइन है, वो हार भी जाते कोई दिक्कत नहीं थी उनको। और शायद यही रीजन है कि उन्होंने पैनिक नहीं किया। पैनिक जिन्होंने किया है वो अंदर बैठा रहा, और हमारे विर्क पाजी को लग रहा है कि वो टीम डर गई। अरे डराया उसने है भाई, उसने डराया है अंदर बैठे। करण भाई का मैसेज क्या है? अच्छा करण भाई का मैसेज हो गया। कोबरा भाई, well deserve AB sir, 32 K watching, we love you. नहीं नहीं, 50 के टच कर दिया हमने, thank you. Bridge Patel, GK में आके GT का, GT को हरान हार्दिक तेरे बस की। अच्छा GT में, गुजरात में आके GT को हराना हार्दिक तेरे बस की बात नहीं, हमारे कप्तान को बाउंड्री में रखता है, जैसा सोचा वही हुआ। Bumrah Rohit trophy, Hardik loss, GT GT. देखो ये मैंने तो नहीं ये ये वीडियोस वायरल करी tweeter पे, मैंने तो नहीं करी, मेरा तो कोई इतना बड़ा नाम भी नहीं है, इतना बड़ा क्या, मेरा, मैं तो वो भी नहीं हूं भाई जो मैं वायरल कर दूं चीजों को। हमारी तो इतनी औकात भी नहीं है कि हम किसी को ट्रेंड कर दें, ठीक है, ट्रेंडिंग में ले आए, हमारी तो वो भी नहीं है। ये लोगों ने कर रखी है, जाके पूछ लो लोगों से क्या चल रहा है। अगर ये तरीका ठीक है तो भाई कॉन्ग्रेचुलेशन, मुझे तो ये तरीका उसी टाइम गंदा लगा था, मैंने तो लाइव में रिएक्ट किया है जब हम लास्ट लाइव में लाइव थे।
राजस्थान और उसके मैच में, लखनऊ के मैच में। मैंने तभी बोला था भाई ये देखो, ये देखो कैसे भेज रहा है उसको, देखो कभी इधर भेज रहा कभी उधर भेज रहा, और बिल्कुल बस की बात नहीं है उसके। वो बता दिया shubman gill ने बता दिया आशीष नेहरा की मदद से। आर्यांश कह रहा है भाई आपको एमआई वर्सेस एसआरएच में, एमआई वर्सेस एसआरएच में से कौन जीतेगा? ओ भाई बहुत बड़ा मैच होगा। मैं एमआई वर्सेस एसआरएच में, तुम सोच भी कैसे सकते हो कि मैं मुंबई को सपोर्ट करूंगा, मैं एसआरएच को सपोर्ट करूंगा। मैंने एसआरएच का जिस दिन रिव्यू किया था ना, हमने जिस दिन बात करी थी, मैं उस दिन से कह रहा हूं ये टीम बहुत डेंजरस है, ये शायद आईपीएल की सबसे खतरनाक टीम हो सकती है, और वो उन्होंने बता भी दिया है पिछले मैच में। देखो बहुत गंदी किस्मत खराब थी क्लासन की, जो वो मैच नहीं निकाल पाया, फिनिश नहीं कर पाया। वो बहुत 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 स्ट्रॉन्ग टीम है भाई एसआरएच। रही बात हार्दिक कप्तान की और पैट कमिंस कप्तान की, हारने को पैट कमिंस हार सकता है लेकिन वो डरपोक नहीं है, ये चीज माइंड में रखना। Thank you पाजी रमनूर। नव फोटोग्राफी, कौवा बोला था यूवी का सिक्स वाला रिकॉर्ड ब्रेक करूंगा। हाँ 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 वही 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 ऐसा ही सोचा था। कोबरा भाई थैंक यू सो मच, आप लोगों ने वो वॉचिंग लिखी हुई है, thank you. Math expert Nehra ji ने छपरी को औकात दिखा दी, मजा आ गया। नेहरा जी तो फिर नेहरा जी है ना। रोहन भाई कह रहे हैं यही चाहिए था पाजी, रोहित और bumrah का परफॉर्मेंस, आशीष नेहरा और बॉलर की जय हो, छपरू गया मजा आ गया। कर्म कर्मा था है, कर्मा था कर्मा छपरू, बिल्कुल। अंकित गुजर, हम रोहितियंस का सपना पूरा होता दिख रहा है, रोहित भाई रन बना रहे हैं और हमारा पांडु मैच हार रहा है। क्राउड ने अलग से मौज ले ली है हमारी, अलग से मौज करा दी हमारी। पहले तो मैं रोहन भाई का जवाब दे दूं, यही चाहिए था भाई, बिल्कुल यही चाहिए था। और आगे तुमने लिखा आशीष नेहरा और बॉलर्स की जय हो। आशीष नेहरा भाई जिस तरीके से बॉलर्स को समझाता है, आप ना ये लाइव में सैंतालीस मिनट का वीडियो जरूर देखना, आई आप तुम लोगों ने देखा, देखा ही होगा, सैंतालीस पचास मिनट का वीडियो जरूर देखना। मैंने हर एक फोटो दिखाई है, इस तरीके से वो बंदा समझा रहा था यार, इतना, मतलब इतना कौन करता है। कोई कोई कोच मैसी वैसे भेज देते होते हैं, अपनी सीट से नहीं उठते। ये बंदा भाई सही, इसके पैसे बढ़ाओ भाई, इसको पैसे ज्यादा दो नेहरा जी को। हाँ, अंकित गुज्जर ने कहा रोहितियंस का सपना पूरा होता हुआ दिख रहा है। भाई देखो, मैंने पहले कहा था अगर rohit sharma के साथ सही हुआ है तो हार्दिक के साथ भी सही होगा, अगर रोहित के साथ गलत हुआ है तो हार्दिक के साथ सही नहीं हो सकता। रही बात मुंबई इंडियंस तो पहला मैच हारता ही हारता है, ये वहम भी दूर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर किसी को लग रहा है कि हम तो सिर्फ पहला ही हारते हैं, कोई बात नहीं।
इससे पहले भी मुंबई इंडियंस हारा है अपना, 2013 से वो पहला मैच हारता आया है, लेकिन उस उस वहां से लेके और 2023 तक कभी भी कप्तान ने कायरता नहीं दिखाई है। 25 बॉलों में 40 रन देख के पीछे नहीं बैठा कप्तान कभी भी। अंग्रेज को भेज दिया, करे तू जा, कमाल हो गया यार भाई। उसको भेज दिया जो राशिद को सिंगल नहीं ले, स्ट्राइक नहीं ले पा रहा, राशिद पे स्ट्राइक नहीं आ रहा जो। तिलक वर्मा इतना बड़ा खिलाड़ी है, तुम खुद बताओ, तिलक वर्मा इतनी बड़ी चीज है कि वो इतने क्रूशल टाइम पे खुद से ये डिसाइड कर ले कि मैं सिंगल नहीं लूंगा, मैं खेल लूंगा। दोनों की बात हुई होगी तो ऐसा हुआ होगा ना। कमाल है यार, इतना बड़ा खिलाड़ी कब से हो गया वो? वो एक नॉर्मल प्लेयर है उस टीम का। डॉक्टर घोष, दो मैसेज हैं डॉक्टर घोष भाई के। छपरी हारा अच्छा लगा, बट ये तिलक कर क्या रहा था? ब्रेविस एंड डेविड ने मैच झुला दिया, ईशान तो गयो, ये और ये ये और देवता बने छपरी को, देवता बने छपरी को, ये नहीं समझ में आया मुझे। रही बात तिलक क्या कर रहा था, तिलक ने अच्छा तो किया, बढ़िया तो किया तिलक ने, एक छक्का भी बहुत अच्छा मारा, फिर क्रूशियल टाइम पे आउट भी हो गया। वो कह रहा मेरा एल जिता इधर को मैच, मेरा पचास खा गया था तो उस दिन। आगे तुमने लिखा छपरी खुद को ओपनिंग बॉलर बना के बहुत उछल रहा था, धो दिया इसको, शर्म नाम की कोई चीज नहीं है, ये छपरी का लास्ट सीजन हो सकता है, देख लो। यार फिर वही बात, फिर जाएगा कहां? <laughs> मतलब फिर जाएगा कहां? फिर गुजरात, गुजरात वाले तो ताला बंद कर चुके हैं अंदर से, वो कह रहे हैं चलो अंदर से बंद है हमारा, हमारे बंदे आ चुके हैं अंदर, मेगा ऑक्शन के लिए खोलेंगे उस दिन, उस दिन भी तुझे नहीं आने देंगे। <laughs> नहीं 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 नहीं, खेलेगा अभी चपरू, खेलेगा अभी, टेंशन मत लो आप, खेलेगा अभी। स्मूथ एंड स्नीकी भाई, आप मेरे बात से एग्री करोगे, तिलक हमेशा मुंबई के लिए ही अच्छा खेलता है, इंडिया में आते ही पता नहीं क्या हो जाता है। बाकी आज छपरी किस एटीट्यूड में था, ऐसे मुंह बना रहा था जली हुई रोटी हो। जली हुई रोटी नहीं, कुछ और मुंह था, रोटी तो बहुत रिस्पेक्ट वाली होती है भाई, उसका मुंह कुछ और था, मैं बोल नहीं पाऊंगा यहाँ पे कैसा था। मैं तुम्हारी बात से हंड्रेड परसेंट एग्री करता हूं जो तिलक के बारे में तुमने बोला। मैंने तिलक के बारे में पहले भी कहा था जब वेस्ट इंडीज में इसने बैटिंग करी थी, मैंने कहा यार तिलक ने अभी थोड़ा थोड़ा सा काम करना चालू करा है, लेकिन उसकी मार्केट में मार्केट में ना एक्चुअली इसको ना मीडिया के प्रेशर ने मारा है इस लड़के को। मीडिया का प्रेशर इतना बन गया इस लड़के के ऊपर। देखो हर कोई रिंकू नहीं होता जो संभल संभाल लेगा प्रेशर।
ठीक है, हर कोई जुरेल भी नहीं हो सकता है जो प्रेशर को ऑब्जर्व कर ले। हालांकि जुरेल को अभी करना है, कहीं पता लगे आईपीएल खराब हो जाए, लेकिन ये तिलक ने, तिलक का काम खराब करा इस मीडिया ने, ये ये सस्ती मीडिया ने, इसने खराब किया है काम, इतना प्रेशर बना दिया उसके ऊपर। अभी करने दो कुछ यार उसको, उसको एशिया कप, एशिया कप, उसको वर्ल्ड world cup खिलाने की बात कर रहे थे टी वनडे, सोचो। दीपक भाई मजा आ गया पाजी, यस। आशीष सर के बिना ये कुछ नहीं है छपरी, मैंने तो बोला था ये ट्रॉफी जरूर जीता है। आशीष नेहरा की बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन थी उस टाइम पे भी, इसको भी बाउंड्री जैस देखो shubman gill तो क्योंकि सर्कल में ही ज्यादा फील्डिंग कर रहा था, लेकिन बीच बीच में चलो दो बार जब टाइम आउट हुआ तब आया नेहरा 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 जी अंदर आए, सम, समझाया जो भी हुआ। लेकिन तुम लोगों ने नोटिस किया होगा, एक तो मैसेज बार बार जा रहा था अंदर, ठीक है, बार बार भाग के अंदर मैसेज आ रहा था, कोई ना कोई बॉलर वहां बाउंड्री पे खड़ा था, बॉलरों को वहीं से ट्रेंड, वहीं से सारा ट्रेंड करके भेज रहा है वो। तो भाई पूरी सपोर्ट है नेहरा जी की, पूरी हंड्रेड परसेंट। आगे तुमने लिखा अभी तो मुंबई में जब मैच होगा एमआई का, वहां बम्बू देंगे छपरी के फैंस, 43k plus. Thank you भाई, thank you. बबरो बबरो कह रहा हूं, मेरी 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 मेरा हार्दू हर जगह पे जलील होगा। मैंने तो आकाश चोपड़ा की तरह नहीं कहा था ना कि गुजरात में जाओ और उसको बू करो, मैंने तो नहीं कहा। मैं ऐसी घटिया छोटी बात कभी नहीं करता हूं, लेकिन बू हुआ है। पीटरसन कह रहा है दो ओवरों में 25 बार बू किया गया है। हमने तो ये बू आज तक पंजाब में बू को बदबू कहते हैं, ओहो बू आ रही है तेरे में से, इसमें से वो वाली बू भी है, वो वाली बू भी है। फिर बोल रहा हूं, भगवान जी देने से पहले भी परखते हैं कईयों को, और कईयों को देने के बाद परखते हैं। दो तरीके से इंसान परखा जाता है। कईयों को इतना टेस्ट किया जाता है, इतना टेस्ट किया जाता है, तुमने देखा होगा कई बारी लाइफ में कई लोग ऐसे हैं जो ये कहते हैं यार भाई मैं तो बहुत मेहनत कर रहा हूं यार, मेरे लिए तो भगवान कभी कुछ करते ही नहीं है, बुरा ही हो रहा है। नहीं, अबे तेरी लंबी क्लास चल रही है। कईयों को देखा होगा थोड़ी सी मेहनत करते हैं और वो आगे पहुंच जाते हैं, उनको बहुत कुछ मिल जाता है। उनको दे के परख रहा है, तुमको देने से पहले परखा जा रहा है, बस इतना सा कहानी है।
हर्ष थैंक यू ब्रदर, लिखा कुछ नहीं है। देवांश गुप्ता पाजी मजा आ गया, जो चाहता था वो हो गया, कौवे पे लात पड़ गई, लात पड़ गई। रोहित भाई ऑरेंज कैप जीतेगा इस बार, नहीं ये थोड़ा ज्यादा हो गया, ऑरेंज वाला ज्यादा हो गया, लेकिन अच्छा परफॉर्मेंस करेगा, ये ठीक रहेगा। आप अपना मंत्र चालू रखना एमआई का मैच में। नहीं मैंने कोई मंत्र नहीं किया, मैं कोई क्रेडिट नहीं खाता भाई, मेरा कोई मंत्र नहीं था। मेरा सिर्फ इतना सा मंत्र था कि अगर भगवान जी को लगता है कि इसका चेहरा थोड़ा सा, इसका थोड़ा घमंड नीचे आना चाहिए, तो भगवान जी कर देंगे अपने आप हिसाब। और अगर नहीं लगता है कि नहीं नहीं हार्दिक तो बिल्कुल सही था, हर फैसला उसका ठीक था, तो फिर ठीक है वो जीत जाए, उसमें क्या। हम तो फिर भी लाइव आते हैं, हम तो फिर भी तारीफ करते हैं, उसमें क्या है। अगले मैच में जीतेगा फिर तारीफ कर देंगे, उसमें क्या है। हमें कौन सा भारत सरकार से माफ वो करवाना है, पास करवानी है स्क्रिप्ट, ऐसा कुछ नहीं है भाई। उत्कृष्ट दुबे, लारा ने कहा कि हार्दिक को इंडिया के लिए नहीं खेलना चाहिए। यार मैं लारा की स्टेटमेंट जब तक सुनूंगा नहीं ना, मैं जब तक लारा की स्टेटमेंट सुनूंगा नहीं, मैं यकीन नहीं कर रहा हूं, क्योंकि मैंने लारा की स्टेटमेंट पढ़ी है। अगर किसी भाई के पास लारा की रिकॉर्डेड स्टेटमेंट है, वीडियो है, वो मुझे सेंड कर देना insta पे, क्योंकि उसने कुछ इतनी बड़ी बड़ी बातें बोली हैं, मैं वो यहां कंफर्म नहीं करूंगा, मैं यकीन नहीं करूंगा जब तक मैं सुनूंगा नहीं। बस। जग्गी, जग्गी का इग्नोर करो मैसेज, ये बिना मतलब के डॉलर खराब करता है, इसकी मैसेज में कोई सेंस नहीं होता है। हालांकि मेरे से कोई डिसएग्री करता है उसका मैं मैसेज पढ़ता हूँ, ये नॉनसेंस मैसेज करता है, मैंने इसको पहले भी समझाया है। आ, ये कौन है भाई? I am Rahul Chahar, लिखा कुछ नहीं है ब्रदर। मर्चेंट, कांग्रेट्स भाई, होल्ड्स द रिकॉर्ड, बहुत अच्छा लगा। दल्ले जैसे चैनल की एमकेसी आपको देख के खत्म बॉस, आर यू लेजेंड, खुशी हुई भाई। देखो मुझे लेजेंड सिर्फ चाहल भाई बोलते हैं, हाँ तुम लोग भाई बोलोगे सिर्फ, ओके थैंक यू भाई, थैंक यू, थैंक यू यार, thank you. Atulya Sahay, thank you brother, thank you. Sudhir Singh, लिखा कुछ नहीं है ब्रदर। मैथ्स टाइम, एक था पाकिस्तानी यूट्यूबर जो इंडियन प्लेयर की तारीफ करके व्यूज कमाता है, और एक हमारे वाले हैं जो ट्रोल करते हैं। तुम हार्दिक पांड्या की बात कर रहे हो? देखो जो हरामजादगी से लबालब होगा ना, उसकी ली जाएगी ठीक ठाक तरीके से। अगर कोई इस तरीके से कप्तानी हड़पेगा मैं ये कह रहा हूं अगर मुंबई इंडियंस ने उसको कप्तान बना दिया था तो rohit sharma के लिए हार्दिक की फिर भी एक छोटा भाई होने के नाते एक जिम्मेदारी बनती थी। यह जिम्मेदारी नहीं बनती थी कि कॉन्ट्रैक्ट में यह डलवा दो कि मैं तो एज कैप्टन आऊंगा वैसे नहीं आऊंगा। यह जिम्मेदारी बनती थी कि बॉस मैं एक सीजन रोहित भाई की कप्तानी में खेल लूंगा, अगली बार से मुझे फुल कप्तान बना देना, ये कॉन्ट्रैक्ट में डाल दो। ये जिम्मेदारी बनती थी उसकी। जिनको प्लेयरों के साथ दोस्तियां निभानी है वो उनकी चाटें, मेरे साथ ऐसा कोई सिस्टम नहीं है, ये मैं तुमको बता दूं। रही बात ही पाकिस्तानी यूट्यूबर, पता नहीं पाकिस्तानी कौन है कौन नहीं है, मुझे तो सामने जो दिखता है स्क्रीन पे वो बोलता हूं, जो दिख गया वो बोले बगैर रहूंगा नहीं, बस इतनी सी कहानी है भाई। अगर मेरी बात ठीक लगी हो तो भाई एग्री कर दो, भाई को भी जवाब मिल जाएगा। प्रियम कह रहा है बट ऑलमोस्ट जितवा दिया था उसने, उमेश ने हरा दिया था, मतलब हार्दिक ने ऑलमोस्ट जिता दिया था। हाँ ऑलमोस्ट तो जिता दिया था। हार्दिक जी को भी यही घमंड था कि मैं ऑलमोस्ट जिता दूंगा जाके, मैं कभी भी जा सकता हूं बैटिंग, मैं पीयूष चावला के बाद भी जाऊंगा तो भी ऑलमोस्ट जिता दूंगा। Agree bro agree. Alien X here, भाई आज मजा आ गया, बस एक बार विराट भाई इसको अच्छे से पेल दे, करियर खत्म। ये सबसे पिटेगा, ये सबसे पिटेगा, इसकी सबसे तसल्ली होगी। ये जायसवाल के नीचे भी आएगा, देख लेना। ये पहला ओवर डालने से बाज नहीं आएगा और वो पहले ओवर में इसको छेतेंगे, इसकी छिताई होगी तगड़े तगड़े तरीके से, आप देख लेना। सबको पार्टी दूंगा, इसको world cup में मत लेके जाओ। नहीं, world cup में ये जाएगा। देखो जो बात जायज है वो मैं बोलूंगा। world cup में ये 500% जाएगा, इसको world cup में जाने से कोई नहीं रोक सकता, ये मैं बात बता दूं आपको। world cup में इसने यही करना है जो यहां कर रहा है, और यहां तो इसकी खुद की चलती है, वहां ये रोहित के अंडर खेलेगा। ये तब परफॉर्म करता है जब इसको ये लगता है कि ओहो मेरे ऊपर तो सवाल उठेंगे, तब परफॉर्म कर देता है ये। अभिषेक चौहान, ये भी भाई ऐसा काम, ऐसे काम रहे हो तो काम रहे तो छपरी के तो भगवान को याद करता रहे और बीसीसीआई रोड पे बैठा देगी और कटोरा भी दे देगी हाथ में, ये बीसीसीआई किसी को नहीं छोड़ती। हार्दिक पांड्या टी ट्वेंटी का ये world cup खेलेगा, इसके बाद ये इंडिया के लिए खेलेगा कि नहीं खेलेगा मुझे नहीं पता। पता नहीं कितने क्रिकेटर इंडिया खेलने के लिए तरस रहे हैं, कईयों का कमबैक होना है वो तरस रहे हैं, इसको कदर नहीं है, इसको सिर्फ आईपीएल की मलाई लेनी है। तो अभी मिलेगी मलाई इसको, आज तो मिल गई ना बढ़िया बढ़िया, आज तो पूरी खुरचनी मिल गई ना, बस आगे आगे और मिलेगी। रही बात बीसीसीआई की, बीसीसीआई इसके लिए अलग रूल लेके आती भाई। तो प्रवीण कुमार ने बिल्कुल सही कहा था, ये चांद से आया है। श्रेयस अय्यर जाके रणजी खेले, ईशान खेले, कॉन्ट्रैक्ट बाहर कर दो, वो ना खेले तो। और इसको कौन से, कौन सी कैटेगरी में डाला है? जिसमें शामी और अश्विन है। किस लिए? सी में बनता था ये, वो भी बहुत ही बड़ा दिल करके। शान कह रहा है लॉर्ड हार्दिक देखिए एग्जीक्यूट नहीं हुआ। जी बिल्कुल एग्जीक्यूट नहीं हुआ भाईजान। आदित्य कह रहा है भैया गिल के ऊपर कुछ कहो, थोड़ा प्रेशर में था। यार होगा ना, नेचुरल है। आईपीएल के इतने बड़े मंच पे पहली बार कप्तानी कर रहा है भाई, आसान थोड़ी ना होता। यहां तो अच्छे अच्छे कप्तानों के पैर चौड़े हो जाते हैं, वो तो फिर भी एक नया कप्तान है, लेकिन बैटिंग में उसको बड़े स्कोर करने पड़ेंगे क्योंकि वो ऊपर से अच्छा स्टार्ट नहीं देगा तो गड़बड़ हो जाएगी। और अच्छी मतलब उसको अगर कामयाब कप्तान बनना है तो उसको सुनना बहुत पड़ेगा, मतलब सुनना ज्यादा है उसको, बोलना कम है, सुनना ज्यादा है बस। कई बारी ना आप बहुत कुछ चीजें सिर्फ सुन लो, जैसे कोच बताता है सुन लो, वो एग्जीक्यूट करते रहो, अप्लाई करते रहो, बस। ज्यादा अपना दिमाग मत लगाओ। हाँ एक टाइम आएगा फिर अपना दिमाग लगाना चालू करोगे। अमन ओजी, सबसे खराब तो ये लगा कि आकाश मधवाल को नहीं खिलाया, वो रोहित का बंदा है ना इसलिए। मिस्टर रेनबो पाजी आज नौ पालिया, आज मेरा सिंपल बात कर्मा। अच्छा आज तुम्हारा सिंपल बात है कर्मा, ओके भाई ठीक है भाई। दीपांशु कह रहा गहरी बात, अरे वो गहरी बात ही थी। हर्ष मिश्रा भैया अभी स्टेडियम से आ रहा हूं, कसम से मजा आ गया, गला दर्द कर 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 गया बू करते। ये देख लो ये ये था, ये आदमी था बू करने में। हर्ष मिश्रा गया हुआ था मैच देखने, हर्ष बू करते करते गला दर्द कर गया। हिटमैन कट्टर fan and your silent subscriber, thank you bro, thank you. मेरा सब्सक्राइबर कभी साइलेंट नहीं होता, हमारे वाले खींच के रखते हैं, चक के रखते हैं meter. Thank you so much brother. Aman Oji, Rohit ने हमेशा आकाश मधवाल को बैक किया था। कोई बात नहीं, हर कप्तान की अपनी चॉइस होती है, इसको मुद्दा बंद बनाओ। हार्दिक को जलील होना होगा तो आकाश के साथ भी हो जाएगा, चिंता मत करो आप। देखिए कईयों पे भगवान की सीधी कृपा रहती है, सम, यार तुम समझते नहीं हो यार बात को। क्रिश भाई किंग हार्दिक, यार देखो किंग बोला करो अब, हार्दिक को किंग बोला करो, ठीक है, डिजर्व करता भाई साहब किंग। भाई किंग हार्दिक का आरसीबी वर्सेस एमआई में जनाजा निकलेगा। भाई अभी मैं इतना लंबा नहीं सोच रहा हूं। सिद्धार्थ शाह, क्रिकेट करोड़ से नहीं दिल से खेली जाती। आ हा हा क्या बात बोली, मैं इसमें थोड़ा ऐड कर दूं, लीडर जो है ना, लीडर, चलो कप्तान ही सुन लो, कप्तान जो है ना और लीडर जो हैं वो करोड़ों रुपया देने से नहीं बनते। पता ही है तुमको कैसे बनते हैं। बताओ, rohit sharma वैसे बंदे को किनारे कर दिया यार, वाह भाई वाह। अरे अगर इतनी ही नफरत थी, इतनी ही तकलीफ थी तो जाने देते ना उसको, कहीं चला जाता वो। हम बनाते उसको, पंजाब वाले कप्तान बनाते, हम शिखर धवन को रखते वहां पे, इज्जत से रखते, और शिखर धवन की सारी मर्जी से करते सारा कुछ। और बताओ बॉस, rohit sharma की मर्जी से नहीं हुआ है इसमें कुछ भी। तुम अरे तुम गले मिल मिल के यार अपनी अपनी चीजों को ठीक कर रहे हो यार। तुम्हारा कोई घर जला दे पूरा का पूरा, तुम्हारे अरमानों पे पानी फेर दे कोई, और उसको गले लगा लो आके, ठीक हो जाएगा सब कुछ। बात करते हैं यार। कीर्ति सिंह भाई, जब हार्दिक रोहित सर को बोल रहा था पीछे जाकर खड़ा होने को, बड़ा खराब सा फील हो रहा था। हाँ भाई खराब, मैं तो लठ मंगवा लिया था गाड़ी से, मैंने कहा लठ लाओ रे जरा एक बारी। Fast and curious, Rohit 44, bumrah 3 wicket, छपरी की 10 economy in bowling, flop in batting and Mumbai loss. और क्या चाहिए? और कुछ नहीं चाहिए, बढ़िया सा डिनर चाहिए, सोने के लिए बिस्तर नहीं, नींद चाहिए होती है, नींद कहीं भी आ जाती होती है। बस ये दो चीजें चाहिए भाईजान, और इसके अलावा कुछ नहीं चाहिए। मैं नहीं सो रहा आज, मैं नहीं सो रहा आज, हालांकि सोना पड़ेगा, सुबह वीडियो देनी है बढ़िया सी प्यारी सी, हाँ लेकिन सोना तो पड़ेगा, लेकिन नींद नहीं आएगी आज। मैं तो आज सोते सोते भी हंसता रहूंगा, ऐसा लग रहा है मुझे तो। आगे बढ़ते हैं जी भाई लोगों, एक बारी मैं सुपर चैट निपटा दूं फिर आता हूं तुम लोगों के पास, ठीक है? थोड़ा स्पीड से खींच रहा हूं काम। अलोन 17 कह रहा है भाई जान स्वाद आ गया, रोहित का डोमिनेट हो गया और छपरू का एग्जीक्यूट नहीं हुआ। ये बेशरम भी गुजरात गुजराती है, घर पे औकात दिखा गई पाईजान अली मंडोला। बिल्कुल भाई, मैं देखो एक ही चीज को फिर बार बार रिपीट करना पड़ेगा, लेकिन बात तुम्हारी ठीक है। कुछ एक एक भाई ने ना एक दिन सवाल किया था कि भैया इसमें हार्दिक क्या क्या गलती है कि वो कप्तान उसको बनाया गया। मैंने कहा यार बिल्कुल बात ठीक है, हार्दिक हार्दिक श्री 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 108 महाराज पांड्या पुत्र उस्ताद हार्दिक पांड्या जी की तो कोई गलती नहीं है। मैंने कहा इसमें कि कोई गलती नहीं है, उसकी सिर्फ इतनी सी ड्यूटी बनती थी। देखो कई चीजें ना इंसानियत के तौर पे भी देखी जाती हैं, लेकिन नहीं देखी भाई उसने।
मैं कप्तान ही बनूंगा, रोहित मेरे अंडर ही खेलेगा। ये ये इसकी वो थी कंडीशन। ले ले फिर कर ले पूरी। रोहित तो आज कितना स्मूथली बैटिंग करके गया, एक नंबर की बैटिंग करके गया वो तो। हार्दिक का उसका देख लो, bumrah का स्पेल, ठीक है ना, अलोन सेवनटीन भाई, तो और क्या चाहिए बताओ। ध्रुवा ध्रुवा कह रहा भाई आज रोना आ गया जैसे हार्दिक ने रोहित को ट्रीट किया। ये रहा भाई, ये रहा, पर उसका रिजल्ट मिल तो गया। बट रोहित से एक चीज सीखी, कोई आपके साथ कितनी भी गलत करे आपको ईमानदार रहना है, इंस्पायरिंग। हाँ ईमानदार, देखो दो तरीके से है, मैं इसमें ईमानदारी नहीं, इसमें दो चीजें लेके आऊंगा। ईमानदार तो रहना ही है आपको, दूसरी चीज इसमें यह है ईमानदार रहो, चुप रहो। दूसरा कंप्लीटली वहां से हट जाओ। दो ही तरीके। अब वो हट तो सकता नहीं, चुप रहो, ईमानदार रहो, ऊपर वाला अपने आप रिजल्ट दे देगा। प्रतीक यादव, मैं तब से देख रहा जब कोई बो, जब कोई बोलता टांगे नहीं दिख रही। अच्छा अच्छा अच्छा, तुम बहुत पुराने हो। एक दिन हमारा एक भाई है, सब्सक्राइबर है, वो आया एक दिन, कहता भैया, मैंने कहा हाँ, आप बॉडी काहे नहीं दिखाते हो? मैंने कहा बॉडी काहे नहीं दिखाता हूं मतलब? कह रहा बॉडी क्यों नहीं, उसको मेरी टांगे देखनी थी, उसको लग रहा है मैं यूं ही यूं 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 चलता हूं यहां से। अरे मैंने कहा है टांगे मेरी भाई। इपोच, I agree Mohit Sharma deserve man of the match, even Irfan tweeted the same. Okay okay, मुझे लगा पर्सनली कि यार मोहित बनता था, क्योंकि मोहित अगर वो विकेट ना लेता तो ये सारा कुछ होता ही ना, ये मैच आराम से एक ओवर पहले खत्म हो जाता। सुमित्रा श्रीवास्तवा, भैया प्रिंसो सेवनटीन्थ ओवर में शॉर्ट लेग लगा रही थी, बिल्कुल तेवतिया को लगाया डेविड पे, और एक बैटर का गजब रिव्यू लिया। ओ वो उसका लिया था नमन का, वो बिल्कुल आउट नहीं लग रहा था भाई पहले रिएक्शन से, उसका बहुत अच्छा रिव्यू लिया। नेहरा जी नारियल पानी माहौल एक बार वो सजनी, अच्छा सजनी सजन, हाँ हाँ मेरी प्रिंसो ऐसे आती ना, कैसे था वो गाना, आ, सजनी सजन होंगे लोग मगन होंगे, मेरी दुआओं से ये रात सजेगी, लंबी हो छपरी तेरी खुदाई, खुदाई समझ रहे हो ना, हाँ आगे मत बोलवाना, फलो फलो में निकल जाएगा कुछ। <laughs> पंद्रहवां सोलहवां और सत्रहवां ओवर मैंने स्पेशली नोट कर रखा है, ये थोड़ा पेपर मैंने फाड़ दिया, फाड़ के यूं यूं कर रहा था मैं। हाँ पंद्रहवां सोलहवां सत्रहवां ओवर बारह रन है सिर्फ, तीनों ओवरों में बारह रन आए, यहां यहां से लगे हैं असली घोड़े।
अमित अमित भाई कह रहे हैं भाई जिसने कभी किसी की इज्जत नहीं करी उसको दुनिया में इज्जत कैसे मिलेगी? नहीं नहीं मिल जाती है, उसके लिए आपको छपरू होना पड़ता, मिल जाती है, बहुत ही सिंपल है ये, सच में हो जाती है। छपरू बनने की दो चार रिक्वायरमेंट होती हैं। गंदा सा बनियान पहन लो, हाँ उस पर वो बनवा लो, क्या बोलते हैं उस पर, मतलब पहन लो, एयरपोर्ट चले जाओ पहन के बनियान, हाँ चप्पल पहन लो बड़े वाली, वो मोटे वाली, यूं वाली, ऊपर से ऐसे उठी हुई वाली। एक और रिक्वायरमेंट है, हाँ गले में एक वो डाल लो चमकीली सी चेन, माला डाल लो, मोटे वाले चश्मे, या तो बिल्कुल मोटे वाले या कतई पतले यूं बरीक वाले, आ, हाथ में दो मोबाइल पकड़ लो, ठीक, आ, वो अंगूठी पहनो गुलाबी हरी नीली वाली, ठीक है, और एक यहाँ पे कुछ पहनो वो यूं यूं हिले सलमान खान की तरफ ब्रेसलेट टाइप कुछ पहनो। और अगर बनियान नहीं पहनना तो टी शर्ट के ऊपर एक बहुत ही ढीली सी शर्ट पहन लो, बटन खोल लो, ठीक है। और वो जो शर्ट होगी वो ऐसी होनी चाहिए जैसी आ, मतलब उस पर ना कुछ वो होनी, कोई कलाकारी होनी चाहिए उस पर, प्लेन नहीं होनी चाहिए वो, ठीक है। जैसे देखो अभी अंबानियों के यहाँ प्री वेडिंग हुई, पूरी दुनिया से लोग आए, कोई बढ़िया सा कुर्ता पजामा पहन के आया, कोई मतलब बहुत अच्छे अच्छे कलर पहन, माही भाई एक टी शर्ट पहन के आए बहुत अच्छी प्यारी, मेरी फेवरेट रहती है ऐसी ऐसी। तो वो उसने रोहित ने ब्लैक शर्ट पहनी हुई थी, ब्लैक और वाइट, वो भी अच्छी लग रही थी। वहां वो पहन के चले जाओ, वो बच्चों वाला झुगला सा <laughs> बच्चों वाला झुगला पहन लो यार भाई, यार कमाल होगी यार भाई, है। अरे हमारे यहाँ घरों में पांच पांच साल के बच्चे पहनते हैं झुगले, वो भी सोते हुए। ये अंबानियों की शादी में पहन गया, इसको लगा it's okay to be unique, cool लगूंगा, कूल। अंबानियों ने पता नहीं कौन से दरवाजे में बंद करा, दो दिन निकाला ही नहीं, तीन दिन, सारे अपने अपने घर चले गए, धर्मशाला मैच खेलने चले गए हमारे लड़के, ये ये दिखाई नहीं कहीं। फिर बाद में पता लगा वो रेहाना वाले बंदे ले गए इसको अपने साथ, तब ये वापिस आया, वहां से छोड़ा उन्होंने, ओहो हम तो बंदा गलत ले आए भारत से। <laughs> ये उसकी पेटी में चला गया था रेहाना की। सच में यार, यार भाई एक तो यकीन नहीं करते हो तुम लोग यार। अरे सच में रेहाना की पेटी में चला गया था वो, पेटी बड़ी बड़ी पेटियां आई थी उसकी, काफी सारी पेटियां आई थी, वो डब्बे आए थे काफी सारे। चलो आगे बढ़ते हैं। तुम लोग यार क्या जिक्र कर देते हो यार। अमित भाई तुम्हारा देख लो कितना लंबा जवाब दिया मैंने, मेरे भाई के मैंने पूरे सौ रुपए वो कराए हैं, वसूल कराए हैं, इतने तो मैंने पांच छह डॉलर वाले के पूरे नहीं कराए। हाँ डॉलर वाले भाई भी इसको अपने अपने उसमें वो करें, अप्लाई करें, ठीक है।
के के भैया हार्दिक बहुत अच्छा इंसान है, man with zero lovers. <laughs> Man with agree भाई एग्री। कई बार ना एक ऐसा मैसेज होता है जो पूरे लाइफ पे भारी पड़ जाता है, ये वही वाला है। <laughs> भैया हार्दिक बहुत अच्छा इंसान है, man with zero lovers. Agree भाई एग्री। अल्लू इन स्टाइल, स्टार्क के 24 करोड़ पानी में गए छपाक, कमिंस के 20 करोड़ पानी में गए छपाक, हमारी एमआई का मैच पानी में गया छपाक, तुम्हारी एमआई की उम्मीदें भी छपाक करके गई हैं, वो तुम्हें बाद में पता लगेगा। वीवीएस रामा भाई आज मेरा बर्थडे है, आपका विशेष चाहिए भाई, कॉन्ग्रेचुलेशन यार, बर्थडे की बहुत बहुत मुबारक हो। देखो तुम्हारा बर्थडे इतना स्पेशल है कि हम सब खुश हैं, और तुम्हारे बर्थडे पे हमने एक स्पेशल रिकॉर्ड बनाया है पचास हजार वॉचिंग का। वाओ। और अभी भी हमारे साथ देखो तेरह हजार आठ सौ लोग हैं। थैंक यू भाई लोगों। अभी भी जिन भाइयों ने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें भाई लोगों, मचा दो एकदम, क्रांति ले आओ। अतुल मल्होत्रा, अली मंडोला भाईजान इस छपरू नू पता लगूगा कैप्टनसी दा पूरा क्रेडिट नेहरा जी एंड टीम दा सी, आईपीएल जितन च और फाइनल तक ले जान च ए हवा च सी मैं कित्ता सब। भाई सही गल है तुहाडी। ये जदों ट्रॉफी जीतिया ना भाजी 2022 च, चलो कुछ लोग नॉर्थ इंडिया से भी हैं अपने भाइयों, जब ये ट्रॉफी जीता ना 2022 में, इसने ट्रॉफी पकड़ के ये ये किया था यूं यूं। रोहित ने पहली बार ट्रॉफी जीत के पता क्या किया था, उधर से उसको बुलाया रिक्की पॉन्टिंग को, उधर से सचिन पाजी को बुलाया, कहा सर आओ ट्रॉफी लो आप। अरे किसी यंगस्टर के हाथ में ही पकड़ा देता है, कोई नहीं कोई नहीं, हो जाता, कोई बात नहीं। कोबरा भाई, भाईजान नेक्स्ट लेवल स्टेडियम है अपना, मतलब एक पंजाबी बंदे को जो वाइब चाहिए वो वहां है भाई। गाने वाने पूरे एकदम खींच के चल रहे थे, गाने वाने तो मैं भी सुन रहा था, एकदम मस्त माहौल था, खैर बढ़िया था। बस हाँ वहाँ पार्किंग वार्किंग का दिक्कत खत्म करने, देखो ये जो पुराने वाला पीसीए था ना, यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक का इशू हो जाता था, क्योंकि शहर बड़ा ही एक नॉर्मल रहन सहन के लिए बहुत अच्छा शहर है चंडीगढ़, लेकिन जब मैच वहाँ ना मोहाली में बेसिकली आसपास के घरों वालों के लिए तो यार मतलब बहुत आफत हो जाती थी बेचारों के लिए, तो ये वहाँ ये चीज़ की दिक्कत भी वहाँ ख़त्म हो गई है।
हाँ अच्छा वाइब पूरी थी ना वहां पे। आगे तुमने कहा गाने एक से बढ़ के एक हैं। भाई गाने तो फिर चक के रखते हैं ना मीटर, गाने तो इतने बढ़िया हैं किसी का बॉलिंग करते करते डांस निकल जाता है, भंगड़ा निकल जाता है। ऊपर से प्रीतो बिल्कुल ऊपर बैठी थी। हाँ मैंने वो वीडियो देखा तुम्हारा जो तुमने भेजा मुझे, वो बिल्कुल बिल्कुल पास थी यार तुम्हारे तो वो, है ना, ऐसे ऐसे दिख रही थी बिल्कुल कि ये खड़ी इधर, तो देखा मैंने वीडियो। और आगे तुमने कहा कि सोनम बाजवा स्माइल दे के गई। ओह रे भाई, स्माइल दे के गई है सोनम बाजवा। यार लड़के कितने मासूम होते हैं ना, ये लड़की हो देख लो इतने मासूम होते हैं लड़के। हमारे कोबरा को स्माइल दे के गई है सोनम बाजवा, ये पर्सनली ले गया है उस स्माइल को। इतने भोले होते हैं लड़के। हालांकि वो एक्ट्रेस है, उसका काम है एक्टिंग करना, ये पर्सनली ले गया है स्माइल को। अच्छा आगे स्माइल दे के गई हो गई बिल्कुल सामने से, तो पैसा वसूल हो गया, ऊपर से जीत भी गए। बेस्टो ने भी रिएक्ट रिएक्ट रिएक्शन दिया है। अच्छा बेस्टो ने भी रिएक्शन, अच्छा अच्छा, ये देखो ये ज्यादा बड़ी बात थी। बेस्टो रिएक्शन नहीं देता, बैन के स्ट्रोक को भी नहीं देता, वो रिएक्शन तुमको दिया रिएक्शन। ये ये जेन्युइन बात है भाई साहब। दीपक भाई, आशीष सर भी लाइक, इस छपरी को लग रहा था कि हम GT वाले इसकी वजह से फाइनल में थे दो बार। GT फैंस ने जावा दे जावा दे कर दिया छपरी को, बिल्कुल जावा, ये आवा दे आवा दे करता रहा, उन्होंने कहा जावा दे जावा दे, इसको रोको मत, जाने दो। ये पहला कप्तान है जिसको, ये पहला कप्तान है जिस टीम से गया उन्होंने रोका नहीं, जिस टीम में गया उन्होंने कोई ज्यादा एक्साइटमेंट दिखाई नहीं। ये है Hardik Pandya for you guys. 2025 के बाद ये कौन है भाई? स्टैक। स्टैक भाई कह रहा है 2025 के बाद हार्दिक इंडियन टीम में नहीं दिखेगा। मेरा भी ऐसा ही मानना है, मेरा भी ऐसा ही मानना है। इसलिए नहीं दिखेगा कि वो कोई खराब क्रिकेटर है। बॉस एक बात बता दूं मैं तुमको, विनोद कांबली कहते हैं, फिर बोल रहा हूं दोबारा, विनोद कांबली सचिन तेंदुलकर से ज्यादा टेक्निकली साउंड बैट्समैन बोला जाता है, हमने ऐसा सुना है। प्रॉब्लम कहां थी? एटीट्यूड में, यह भी हमने सुना ही है। आगे नहीं बोलूंगा, समझ लेना। उस टाइम पे विनोद कांबली का फोटो देख लेना और इधर हार्दिक का देख लेना, आपको पता लग जाएगा।
आगे तुमने कहा भाई very arrogant and selfish player, अगले साल से सभी उसके खिलाफ बोलने लगेंगे, वो बस टी ट्वेंटी का परफॉर्मेंस वेट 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 कर वेट कर वेट कर लिखा है तुमने। नहीं नहीं, हमको क्या लेना देना भाई, कोई अगेंस्ट बोले ना बोले। देखो भाई मैं एक बात बता रहा हूं, हार्दिक पांड्या अगले मैच में अच्छा करेगा। अच्छा, मैंने मैंने आज भी अगर आप पहले सैंतालीस मिनट का लाइव सुनोगे, जो उसने छक्का मारा मैंने वो उसकी भी तारीफ की है। बहुत डिफिकल्ट शॉट था भाई, बहुत प्रेशर में छक्का मारा गया। जो चीज अच्छी है वो है भाई, लेकिन जो नहीं है वो नहीं है भाई, बात खत्म। गुरजंट सिंह पाजी मैं फाजिलका तो ਤੁਹਾਡਾ ਵੀਵਰ ਵੀਵਰ ਹੋਣ ਤੇ ਮਾਣ ਹੈ ਭਾਈ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਯਾਰ, ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੇ ਮਾਣ ਹੈ ਭਾਈ, thank you so much. Fazilka ਤੋਂ, अच्छा अच्छा, अबोहर फाजिलका। पाजी मैं 2010, 2000, 2010 नहीं, हाँ 2009-10 में मैं भाई मैं बहुत बार रुका हूँ फाजिलका, बहुत बार रुका हूँ फाजिलका, अबोहर, कई बार रुका हूँ भाई मैं। यश राज, ये भी दादा मैच में तो किसी ने नहीं, लेकिन हमने आज वेस्ट ऑफ टाइम जरूर कर दिया पचास के वॉचिंग का। अरे भाई पचास का वेस्ट ऑफ टाइम, हाँ वॉचिंग पहुंच गए। बाकी लव यू भाई, और फाइनल तक 500 के पक्का। यार भाई पता नहीं मेरे को, मैं वो सोचता ही नहीं हूं भाई, मैं वो बिल्कुल नहीं सोच पाता हूं। क्यों नहीं सोच पाता? क्योंकि मैं इतना सा मांगता हूं, आप लोग इतना दे देते हो। मतलब मेरी, मैं ओ इशारा गलत हो गया ये, मतलब मैं तुमसे हजार सब्सक्राइबर मांगता हूं, आप लोग दो दे देते हो, तो मैं मतलब क्या मांगूंगा फिर, क्या डिमांड करूंगा, समझ सकते हो ना आप लोग। एक भाई कह रहे हैं अंबती रायडू का स्टेटमेंट। भाई एक काम करेंगे, ट्विटर पे भी चलते हैं, एक मिनट रुक जाओ तुम, थोड़ी देर रुक जाओ, मैं ये एक बारी मैसेज निपटा दूं भाई के, ठीक है। ट्विटर पे चलते हैं, वहां आग लग रखी होगी। Thank you Yashraj. Avinash Kumar, seven million वालों से ज्यादा व्यूज हैं भैया, आपके चौबीस के थे, उनके बीस के थे। चलो छोड़ो, हमें क्या करना भाई, हमारा अलग है हिसाब किताब। तो वो ज्ञानी लोग हैं, वो बहुत बड़े लोग हैं वो। हमारे यहाँ तो कोई है भी नहीं, टांगे वो टूंगे भी नहीं अच्छी हमारे तो। ये मुंह है मेरा देख लो, ये मुंह देख लो मेरा, है बताओ ये क्या करते हो तुम। गुरनूर आ, वीर वीर यू आर साडे चंडीगढ़ दी शान। I also have a YouTube channel Gurnoor Shloks about cricket videos vlog, तुसी शाउट आउट दे दो, नीड सपोर्ट। भाई देख लेना भाई का चैनल गुरनूर श्लोक्स का। और भाई मैंने आपका एज इट इज मैसेज पढ़ दिया पाजी, चिंता ना करो, हमारे वाले क्रांतिकारी पहुंच जाएंगे, टेंशन नहीं लो। बस एक बोलता हूं, अच्छा काम करो, मेहनत ज्यादा करनी है, एवरेज काम नहीं करना। पार्ट टाइम, पार्ट टाइमर बन के काम नहीं करना है। पार्ट टाइमर बन के काम करोगे रिजल्ट पार्ट टाइमरों वाले मिलेंगे। सब कुछ डाल दोगे, सब कुछ झोंक दोगे, सब कुछ दाव पे लगा दोगे, रिजल्ट आएगा 500%। ठीक है, अभी आपके चैनल पे 12 वीडियोस हैं, 12 से काम नहीं चलेगा, 1000 वीडियो डालो, दिन रात एक मेहनत करो, 3 साल, 3 साल मतलब बारह तीन छत्तीस, छत्तीस महीने, एक दिन रात कर दो, 1000 वीडियो क्वालिटी वाली एडिट करो और उनको अपलोड करो। 37वें महीने अगर रिजल्ट नहीं निकला, जो बोलोगे वो दूंगा। ये छोटी सी बात याद रख लेना। 12 वीडियो में मैंने आज तक अपने भाइयों का, कजन्स का, रिश्तेदारों का मोबाइल पकड़ के कभी सब्सक्राइब नहीं किया। पता क्यों नहीं किया? अगर अपने लोगों से एक यूट्यूबर कामयाब होता तो सब हो गए होते। आपको अननोन लोग चाहिए, वो लोग चाहिए जो आपको डायरेक्टली मिलें, खुद मिलें, वो तुम्हारे असली भाई बनेंगे। ये बात याद रखना। खींच के रखो मीटर, ढील नहीं देनी है। अभी सिर्फ आपने चैनल बनाया है, ये 5 मिनट का काम है जहां पे आप खड़े हो। मेरी इस बात को बड़े ध्यान से समझना है आपने, ठीक है? ठीक है गुरनूर। विक्रांत मुलानी, यो एबी ब्रो, यो ब्रो। हार्दिक छपरी जिस तरह रोहित को फील्डिंग के लिए भेज रहा था, यार ये चीज ना बहुत लोगों को हर्ट करी है, मैं देख रहा हूं ये चीज बहुत लोगों को हर्ट करी है और मुझे भी बहुत ही अजीब लगी है ये। उसको कुछ रिस्पेक्ट का नहीं है। मैं इतना खुश हूं, छपरी पिल गया। चलो खुश हो ना, बस एट द एंड खुश रहो यार तुम। ये आईपीएल क्यों है, बीसीसीआई आईपीएल क्यों कराती है? खुश रहने के लिए। बस खत्म करो। ट्विटर पे अभी नहीं चलेंगे, अभी रुक जाओ थोड़ा, सब्र करो भाई। अभी क्या हुआ, अभी डेढ़ ही तो बजा है यार। अरे आज तो जश्न की रात है, जश्न मनाओ, मौज करो। कल एक ही मैच है, थोड़ा रेस्ट हो जाएगा। हेतम, हेतम केनवे, पाजी ऐसा मजा किसी भी आईपीएल मैच में आज तक नहीं आया। पाजी बिल्कुल नहीं आया, सीरियसली नहीं आया, आज तक नहीं आया। हमारा छपरू तो बहुत ही हैवी ड्राइवर निकला, इतना हैवी निकला गाड़ी नहीं लेके निकला अपनी। टिम डेविड को कह रही है तू जा, तू जा, तू जा पहले। वाह रे वाह। सौरभ एबी भाई congrats for 50 K watching, wishing, wishing more success to you, hard work करके हमें इंटरटेन करने के लिए।
दिल से शुक्रिया। थर्टी थ्री के लाइक्स हो जाएंगे भाइयों इस लाइव में। ओ थर्ट, मैंने जब तक तुम्हारा मैसेज पढ़ा वो छत्तीस हजार होने वाले हैं। मैं वही कह रहा हूं ना, मैं क्या डिमांड करूंगा भाई तुम लोगों से, तुम लोग ऑलरेडी जितना मांगेंगे उनसे डबल दे देते हो भाई। Thank you so much, thank you भाई। देखो मेरे पास ना, मेरे पास सिवाय मेहनत करने के, सिवाय हार्डवर्क करने के, सिवाय ईमानदारी के काम करने के, ये तीन चीजें मेरे पास हैं। बाकी मेरे पास घंटा कुछ नहीं है। हाँ बाकी तुम लोगों, और वो भी वो तीन चीजें करके ही आए हैं। दूसरी बात ये है, मैं साढ़े तीन बजे नहीं चार बजे, मैं चार बजे इस चेयर पे बैठा हूं आज दोपहर को। मेरा वो आदत नहीं है मैच चल रहा है बिस्तर पे लेट के देख रहे हैं, सोफे पे लेट, नहीं, मेरा वो आदत नहीं है। मैं पूरा सुपर एक्टिव होके मैच देखता हूँ। इनफैक्ट ये लाइटें भी ऑन रहती हैं मेरे अंदर। कितना बज रहा है? डेढ़ बज रहा है, मैं यहीं बैठा हूँ। दो घंटे का लाइव ऑलरेडी करके जा चुके हैं पहले। ये वाला लाइव दो घंटे छह मिनट का ऑलरेडी हो चुका है। बस यही है मेरे पल्ले। मैंने उसी भाई को इसलिए बताया, वो जो भाई अभी आया था, कि एवरेज मेहनत नहीं करनी है। एवरेज मेहनत सब कर रहे हैं, वो करना है जो कोई चाह के भी ना कर सके। बस मेरी लड़ाई सीधी सी इतनी है, कामयाब कामयाब होने का एक ही फंडा है बॉस। दुनिया दस घंटे मेहनत कर रही है, तू चौबीस घंटे करेगा, करेगा मतलब करेगा। अगर तू ये सोच रहा है कि दुनिया दस घंटे मेहनत करके कामयाब हो गई और तू आठ घंटे मेहनत करके कामयाब हो जाएगा, गलत फहमी में है। ये मैं भाई क्लियर फंडा बता रहा हूं। सौरभ भाई ने, सौरभ भाई का ही मैसेज था ना ये, हाँ ठीक है ना सौरभ भाई। तो ये दो ही तीन चीजें हैं भाई अपने पास, बाकी थैंक यू सो मच. और आपने बहुत बड़ा अमाउंट खर्च दिया भाई, बीस डॉलर खर्च दिया आपने यार, थैंक यू सो मच भाई। मैंने अब ध्यान दिया जरा। शुभम राणा, रोहित को कंट्रोल कर रहा था छपरी आज जान बूझ के। <laughs> भाई मुझे नहीं पता कौन किसको कंट्रोल कर रहा था, लेकिन इतना जरूर है आज जो हो गया है ना, वो इतना खुशी का पल है, इतना खुशी का पल है कि मैं आपको बता नहीं सकता। मतलब हमारा कोई इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए था छपरू को पिलवाने में, लेकिन इसने हरकत ऐसी करी है। ठीक है, मैं जरा मोबाइल चार्जिंग पे लगा दूं। इसने हरकत ऐसी करी है भाई कि ये होना ही था, ये बाय डिफॉल्ट था, ये होना ही था।
ठीक है, ये देखो मेरा पावर बैंक देखो, छपरू से बड़ा है मेरा पावर बैंक। ये है, हालांकि है तो डीएसएलआर कैमरे के लिए। ये कैमरे वाले ने ना मुझे ये वाला ये ये पावर बैंक बिना मतलब के चिपका दिया। अबे वो सीधा लाइट से चार्ज हो रहा है। अरे ये ले जाओ पावर बैंक ले जाओ, मैंने कहा दे दो भाई, सीधा चार्ज हो रहा है वो उससे। बताओ। हाँ जी, एजुकेशन, हार्दिक के साथ कर्मा हुआ है भाई। भाई मुझे नहीं पता ये कर्मा किस तरीके से वर्क करता है, हालांकि मुझे इसकी डेफिनेशन पता है, बट ठीक है, अच्छी बात है। एलियन कह रहा है आपने बोला था रात वाली लाइव पे बताओगे best fielding, best batting, best, हाँ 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 यार देखो, अच्छा एक बारी पॉइंट्स टेबल देख लेते हैं। पॉइंट्स टेबल के हिसाब से राजस्थान रॉयल्स अभी नंबर वन पे है, क्योंकि उनका नेट रन रेट सबसे गजब है, सबसे अच्छा है। दूसरे नंबर पे चेन्नई है, तीसरे नंबर पे पंजाब है, चौथे नंबर पे गुजरात आ गई है, और सबसे आखिरी में लखनऊ है। उनका नेट रन रेट माइनस में है, माइनस वन, तो उनको इस नेट रन रेट की अपनी रिक्वायरमेंट पूरी करनी पड़ेगी। आज आईपीएल में सारी टीमों के एक एक मैच हो गए हैं, ठीक है। यार मुझे लगता है बेस्ट फील्डिंग साइड, ये सवाल ना बड़े ही पेचीदा से होते हैं, इसमें ना टाइम लगता है सोचने के लिए। मुझे लगता है सनराइजर्स हैदराबाद ने अच्छी फील्डिंग करी है, बढ़िया एफर्ट मारी है उन्होंने, बहुत अच्छी फील्डिंग करी है उन्होंने। मैं वो दो तीन कैचेज इग्नोर नहीं कर सकता, बट ऐसा नहीं है ना कि वो पूरे आईपीएल में बेस्ट फील्डिंग साइड होगी, तो अभी कुछ मैचेस दे देंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। बेस्ट बैटिंग मेरे हिसाब से मैं फिर सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ जाऊंगा, और बेस्ट बॉलिंग, बॉलिंग में सारी टीमें आसपास हैं। वीक किसकी है उसमें से एक आरसीबी की वीक है, ठीक है। अगेन ये ये चीजें ना सोच के होती है, ये ऐसे अभी पूरा दिमाग ऐसे जाके पूरा रिलैक्स होके नहीं सोच पाऊंगा, तो ये चीज है। तुम्हारा क्या इंटरेस्ट है alien? Best bowling, best batting और बेस्ट फील्डिंग वही टीम है जो आईपीएल की ट्रॉफी जीत जाएगी। इसका एक सीधा और बड़ा बहुत बढ़िया लॉजिक वाला जवाब ये है, सीधी सी बात है। आदित्य गुप्ता, भैया तीनों शर्मा चल गए, रोहित, मोहित और संदीप, वाकई चले भाई, वाकई चले। और तीसरे वाला शर्मा तो नहीं था, लेकिन सैमसन जरूर था, शर्मा के आसपास ही है वैसे, ठीक है, तो सैमसन भी चल गया है। एओसी गेमिंग कह रहे हैं आरसीबी को जीतने के लिए 220 रन बनाने पड़ेंगे। बिल्कुल, पंजाब की बॉलिंग बहुत अच्छी है, आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते हो।
Decent way, first time in cricket crowd board boo किया है सम समवन, हैशटैग यूनिक। बिल्कुल यूनिक है भाई, मुझे नहीं पता हिस्ट्री में पहले हुआ है कि नहीं हुआ है इंडियन प्लेयर कोई, मुझे नहीं पता। इंडियन प्लेयर शायद नहीं हुआ होगा यार, अपने ही घर में तो, अपने क्या, हम तो बाहर भी कभी नहीं हुए। नहीं बाहर हुआ है, बाहर हुआ है। महेंद्र सिंह धोनी और हमारी पूरी टीम, इंडियन टीम को वो इयन बेल वाला हुआ था ना किस्सा, जाते हुए बू किया था, लेकिन जब हम लोग टी ब्रेक से वापस आए, टी ब्रेक या लंच जो भी था, फिर उसी क्राउड ने तालियां मारी थी, क्योंकि धोनी ने अपना वो डिसीजन वापस ले लिया था। बेल, इयन बेल को कहा था, ये बेल तू दोबारा खेल ले चल, रोते ही रहते हो रोंदड़ो। Next big thing, it's official guys, MI fans already deteriorating since 2021 is now down to null post fiasco. मतलब MSD last IPL, so RCB gonna be biggest fan base by uh, margin. वो तो है, वो तो हो जाएगा, वो वो बात ठीक है तुम्हारी, बट आरसीबी को ट्रॉफी जीतनी पड़ेगी। आरसीबी को यार देखो, देखो भाई, आरसीबी की फैन फॉलोइंग बिल्कुल एकदम सॉलिड है, बढ़ती जा रही है और और भी बढ़े, अच्छी बात है, लेकिन यार वो फैंस भी तो डिजर्व करते हैं ना ट्रॉफी। वो बेचारे जलील होते हैं यार, ट्रोल होते हैं वो, तो ट्रॉफी की जरूरत है मेरे भाई। फैन बेस तो है उनका, दुनिया में नंबर वन हो सकता है, लेकिन यार ट्रॉफी डिजर्व करते हैं यार वो फैंस भी भाई। बलराम मीना, अहंकार को अहंकार तो रावण का नहीं रहा, यहां तो फिर भी इंसान है। बिल्कुल सही बात है। गेमर, मुंबई का सौ करोड़ पानी में गया छपाक। यार हमें नहीं पता ऑफिशियल कितना था, लेकिन खबरें तो हैं कि ऐसा कुछ था। दीपक कह रहा है भाई मजा आ गया, और फिर ये यार विजय शंकर उस्ताद की टीम जीत गई। ये उस्तादों ने हल्ला मचा रखा है आईपीएल 2024 में। हाँ देखो मेरे मेरे उस्ताद जी की आज एक ही एफर्ट है, मेरे उस्ताद जी का क्या योगदान है सुबह वाली वीडियो में बताऊंगा, ठीक है, अगर याद रह गया तो। इट्स आकिब जावेद कह रहा है हार्दिक रोहित को फील्डिंग पे जानबूझ के नचा रहा था, तो उसको पूरी मुंबई इंडियन टीम ने अपनी बैटिंग से नचा दिया। देखो बाला साहब जगताप, जय हो पीली जर्सी वाले बाबा, मजा ही आ गया, सारे प्रेडिक्शन ऑन पॉइंट। <laughs> यार आज तो मजा आ गया भाई, आज तो आज तो मतलब ऐसा लग रहा हो अपनिच मतलब भगवान टाइप हो गया काम। डायलॉग था ना वो, अपुनिच भगवान है। Yogesh, Ashish Nehra, no laptop no tablet, no over hyped, just simple wise words to Johnson, this man with coconut water is so amazing. सही बात है।
वो इलेक्ट्रिक एक ले रखी इसने एक्टिवा सी, उस पर आता है, मैंने थंबनेल भी लगा रखा है वो उस पर, जब हमने गुजरात का रिव्यू किया था ना उस पर, सिंपल एक्टिवा पे आता है, कोकोनट पानी पीता है, कोई लैपटॉप नहीं, कोई यूं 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 नहीं लगा रहता लैपटॉप में, नहीं, सिंपल थ्योरी है, इंसान इंसान को सामने खड़ा करके इंसान की लैंग्वेज में समझाता है बस, और आगे वो एग्जीक्यूट। देखो गुजरात में ना एक माहौल बन गया गुजरात की टीम में कि नेहरा जी जो कह रहे हैं ना चुपचाप मान लो, हार गए तो भी ठीक, जीत अगर जीत जीत जाएंगे तो चलो अच्छा ही है, लेकिन अगर जो नेहरा जी कह रहे हैं वो मान के अगर हार भी गए तो भी दिक्कत नहीं है। आज मैं मैं कोच होता ना, मैं इस मैच को बारहवें तेरहवें ओवर में शायद छोड़ देता, मैं अपना कुर्सी पकड़ लेता, मुझे पता था यार ये कितना मेहनत कर लूंगा मैं इस मैच को। नहीं, नेहरा जी ने पकड़ के रखा भाई काम, ये तारीफ करनी पड़ेगी। अंकित अंकित भाई वाइब्स लिखा है, वाइब्स शायद, thank you bro. AB Cricinfo 45, छपरी छपरी है पर मुंबई हमारा हमारा है, हैशटैग रोहित, बिल्कुल। शशवंत गोयल भाई दिल्ली को जिताने का कोई <laughs> टोटका लगा दो, अगले मैच में करते हैं बात दिल्ली की भी। अध्ययन, आज रोहित के फेस पे पहले वाली खुशी नहीं दिखी, इसका मैं जवाब पिछले लाइव में भी दिया था, जब इस तरीके से आपके साथ होता है तो वो चीज नहीं दिखती है, लेकिन चलो कोई बात नहीं, हो सकता है rohit sharma भी घर उस पे अपने होटल में जाके अभी हंस रहा होगा। मैं सही बता रहा हूं, आज rohit sharma का वो वाला डांस देखा तुम लोगों ने? rohit sharma होटल जाके ये वाला डांस कर रहा होगा, मैं छम छम नचदी फिरा, ये वाला डांस कर रहा होगा rohit sharma। मोहित कह रहा है क्राउड ने आज अपनी ताकत दिखा दी, हार्दिक को पागल बना दिया, रोहित भी बॉक डाउन था फिर भी शहर शेर की तरह खेला, और नेहरा जी क्या मस्त कोच है, जीतना था। जब ये टॉस करने गया ना, पंजाबी में कहते हैं बौंदड़ गया था, बौंदड़ गया ये वहीं पे, बड़ा ही कूल बन ले, जो मर्जी कर ले, इग्नोर कर ले बॉस। ये जो ग्राउंड था ना, ये जब खाली भी दिखता है ना, इसमें तब भी सत्तर अस्सी हजार लोग बैठे होते हैं। जब सत्तर अस्सी हजार लोग, मुझे ऑफिशियली अटेंडेंस नहीं पता कितनी है, लेकिन जब इतने लोग बैठे होते हैं ना, शायद ज्यादा थे, ज्यादा थे इससे तो, भाई आप जितना मर्जी इग्नोर कर लो, वो कान में सीधी आवाज पड़ती है तुम्हारे।
समझो इस चीज को। और क्राउड ने अपनी ताकत दिखा दी। Abhilash Thakur, Irfan Pathan said this, Hardik didn't want to face Rashid Khan and he sent Tim David. यही तो मैं बोल रहा हूं। वो हमारा भाई एक विर्क पाजी है, वो कुछ और ही थ्योरी बता रहे हैं। विर्क पाजी दिल तोड़ दिया आज आपने। डिसएग्री होना चाहिए, हो जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। मैं कोई बाबा नहीं हूं कि मेरी हाँ में हाँ मिलाना है, लेकिन इतना 360 मत मारो कि जिससे दिल ही टूट जाए। तो भाई कह रहे नहीं नहीं हार्दिक इंडियन है। अरे इंडियन पाकिस्तानी की कहां से बात आ गई भाई? अस्सी हजार नब्बे हजार लोग थे, अस्सी नब्बे के बीच में थे, ठीक है। अच्छा, इरफान पठान ने कहा है हार्दिक फेस नहीं करना चाहता था राशिद को, हार्दिक फेस नहीं करना चाहता था राशिद को, इसलिए उसने टीम को भेज दिया। That's why where Mumbai Indians lost the match, poor captaincy, poor कायरता। अभिषेक सिंह थैंक यू, लिखा कुछ नहीं है भाई। अंश खुराना भाई, छपरी को भी वानखेड़े भी आना है। ओ भाई हाँ, अरे वानखेड़े, वानखेड़े को कैसे भूल सकते हो भाई। हैशटैग मुंबई का राजा rohit sharma एंड अच्छा हुआ स्काई नहीं खेला वरना चपरी हीरो बन जाता। देखो टीम तो ये जीतेगी, मुंबई इंडियंस जीतेगी, लेकिन हाँ मैंने पहले भी कहा था ये आईपीएल शुरू होने से पहले, टीम तो ये बहुत सॉलिड है। इस टीम को एक ही आदमी मरवा सकता है, वो है इसकी कप्तानी। आज ये मैच सिर्फ और सिर्फ कप्तानी के कारण मर गया। ये जो दो चेहरे देख रहे हो ना, ये एक उधर वाला, कर लो प्रेस कॉन्फ्रेंस। अवधेश शर्मा भाई, आपने शायद नोटिस नहीं किया, हार्दिक पांड्या आउट होने के बाद आधा जंप लिया जैसे कि जीतने के बाद करता है। नहीं नहीं, मैंने नोटिस क्या नहीं किया। अरे भाई रुको यार, AB Cricinfo हूं मैं, तुम्हारा भाई हूं। तुमने ये कैसे सोच लिया भाई ने नोटिस नहीं किया होगा? रुको जरा, ये देखो पीछे यहां पे उछला था ये, मैं एग्जैक्टली वो कैप्चर नहीं कर पाया, लेकिन ये यहां पे उछला था इस जगह पे, इस वाले व्यू, इस वाले एंगल से आया था उछलने वाला। मैं एक एक चीज नोटिस करता हूं, इसीलिए मैं यहां इसी चेयर पे बैठ के मैच देखता हूं। मैं आराम से कंफर्टेबल होके पीछे नहीं बैठता, इसीलिए वो कई बार बैक पेन हो जाता है। वैसे मेरी बैक में कोई दिक्कत नहीं है। आधा जंप लिया था जिससे कि मैं, जैसे कि मैच जीतने के बाद करता है। प्रैक्टिस करके आया था, मलाई खाने वाला था कैप्टन। मलाई खाने का तो इसकी पुरानी आदत है ना। सैतू कह रहा है आज कौवा रोस्ट हुआ, GT ने चिपकाया एमआई को कौवा। सही बात है, GT ने बड़ी, ये नेहरा जी अच्छे अच्छे लोगों को बहुत कुछ चिपकाया हुआ है इन्होंने।
रेवन फरी भाई मुझे डाउट था कि अहमदाबाद का क्राउड छपरी को बू करेगा क्योंकि छपरी गुजरात का ही है बाय बर्थ। ब्रो एक बात सुन लें आप लोग, सब ध्यान से सुन लें, वो इंडियन है, वो गुजराती है, वो कहाँ पे खेला है, उसका होम ग्राउंड कौन सा है, वो इंसान कैसा है, उसका नाम क्या है, उसका सरनेम क्या है, वो क्या खाता है, कौन सी गाड़ी चलाता है, क्या पहनता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जो रोहित के साथ हुआ है, जिस तरीके से रोहित को हटाया है मुंबई इंडियंस की मैनेजमेंट ने, जिसके कारण हटाया है, उसको एक ही लाइन बोलनी थी, ठीक है यार आप मुझे बुला रहे हो मैं आ जाता हूं, एक काम करते हैं, rohit sharma मेरा भाई है, मैंने उसके अंडर बहुत खेला है, उसके भी बहुत फैंस हैं, एक काम करते हैं इस साल मैं रोहित की कप्तानी में खेल लूंगा, बट मेरे कॉन्ट्रैक्ट में आप डाल दो, क्लोज डाल दो कि मैं अगले साल से मैं कप्तान बनूंगा और अगले साल से rohit sharma को आप रिलीज कर देना। अब ये बात कितनी सही हो जाती। तो इससे मेरे भाई कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो अहमदाबाद का है, गुजरात का, मतलब गुजरात का है, अहमदाबाद में खेल रहा है, इससे कोई फर्क नहीं। जो बात गलत है ना वो गलत ही है मेरे भाई। आप इसको बता दो सही बोल रहा हूं कि गलत बोल रहा हूं मैं। जो गलत था वो गलत था, उसको कौन से लोग उसकी, उसकी इस बात से गुस्सा हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आगे तुमने कहा बट आज जो देखा उसके बाद यही बोलूंगा, अहमदाबाद तो बस टीजर था, मूवी तो वानखेड़े में आएगी। ये बिल्कुल सही बोला तुमने लास्ट में, ये, ये टीजर था ठीक है, बट ये कहीं भी जाएगा ना, कहीं की भी क्राउड होगी। मैं आपको कह रहा हूं, ये तो चलो rohit sharma मुंबई इंडियंस में अभी है, मैं आपको कह रहा हूं अगर मुंबई इंडियंस में वो इस बार ही नहीं भी होता ना रोहित, ये तब भी ऐसा ही ट्रोल होता। फ्रोस्ट टीवी, हार्दिक को तो मैं गली क्रिकेट का भी कप्तान ना बनाऊं। नहीं नहीं यार, मुंबई इंडियंस का तो बना ही सकता हूं यार, ऐसा नहीं भाई, अगले साल से बना देता। एएस गेमिंग लिखा कुछ नहीं है। जुबेर कुछ भी कहो स्वाद आ गया, स्वाद आ गया भाई, बिल्कुल स्वाद आ गया। शिवम सैनी भाई छपरू को हारते हुए हारते हुए बियर पी के सेलिब्रेट करा रहे, तेरी ऐसी की तैसी। कुणाल मेनारिया, भैया जब भी जयपुर में अगला मैच हो तो उदयपुर घूमने जरूर आना। By the way love love your content, thank you bro. यार जयपुर मेरी पहली लिस्ट में है, राजस्थान मेरी पहली लिस्ट में है। जब भी कभी घूमने निकलूंगा तो जरूर, अभी एक दो साल तो लगेगा भाई, लगेगा अभी एक दो साल लगेगा। थैंक यू भाई। रिव्यू रिव्यू राइटर, ऐसा लग रहा था कि कैप्टनसी नेहरा कर रहा है, वो 2022 में भी की थी नेहरा ने, तो नेहरा जी ने तो 2023 में भी की थी, नेहरा जी तो 2024 में भी कर रहे हैं। देखो आगे क्या बनेगा गुजरात का पता नहीं, लेकिन नेहरा जी ने आज बता दिया कि बॉस हमको फर्क नहीं पड़ता कप्तान कौन है, मैं नए लड़के से भी कप्तानी करा दूंगा। वो महेंद्र सिंह धोनी वहां पे विकेटों के पीछे खड़े होके उन्होंने ऋतुराज को पहला मैच जिता दिया। नेहरा जी कह रहे हैं यार मैं विकेटों के पीछे तो नहीं जा सकता, ना मैं ग्राउंड में खड़ा हो सकता हूं, मैं बाउंड्री लाइन पे खड़ा होकर काम कर दूंगा। देख लो फिर। माम्बा सेरिल, सुना है अंबानी अब मार्क को निकाल के नेहरा जी को <laughs> ले आओ। हाँ, मार्क बाउचर को निकाल के नेहरा जी को ले आओगे। नेहरा जी नहीं जाता, नेहरा जी नहीं जाता, नेहरा जी नहीं जाते भाई साहब। सेतु भैया ये कौवा सीएसके गया था और कैप्टनसी मांगी, सीएसके वालों ने कहा विसल फोड़ू भाग। <laughs> ओ भाई यार, भैया ये कौवा सीएसके गया था, कैप्टनसी मांगी, सीएसके वालों ने कहा विसल फोड़ू भाग घोड़ू, बाकी तुम समझ गए हो क्या बोला होगा। ओ यार भाई यार क्या करते हो यार तुम। नहीं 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 ऐसा कुछ नहीं हुआ था, वो कहीं नहीं गया, ये वैसे मीम बनाया हुआ किसी ने, ठीक है। मैं भी पढ़ता हूँ भाई, चीता भी मीम पढ़ता है यार। ऐसे तो हम ट्विटर पे जा नहीं पाएंगे, दो बज गए हैं, सोना भी है। आगे बढ़ते हैं भाई लोगों, अब सुपर चैट रोक लो प्लीज, रिक्वेस्ट है मेरे भाइयों, कल करना, ठीक है। अनिकेत, रोहित भाई का रन आ गया, छपरी बू हो गया, और क्या जिंदगी सफल हो गई अनिकेत भाई। नहीं। गुरप्रीत सिंह, दो चीजें बेस्ट हो गई आज, पचास के प्लस एंड छपरी loss, yo bro thank you पाजी। तो गुरप्रीत पाजी भी आ गए ने। साजिद पठान, गम्मा गनी है भी भाई, गम्मा गनी भाई, ओल्ड सब्सक्राइबर, अच्छा ओल्ड हो, आज तो मजा ही आ गया। फर्स्ट आरआर की जीत होगी भाई, मैंने तो राजस्थान की जीत बोला था, होगी मतलब होगी, दैट्स ऑल। और उसके बाद छपरू की बेइज्जती। Great prediction about Chhapru, always love your video, thank you bro. Abhishek Gaur, लिखा कुछ नहीं है, स्माइल स्माइली भेजा है। कपिल शर्मा, साई किशोर और Mohit deserve man of the match. नहीं, मुझे लगता है मोहित को मिलना चाहिए था, बट ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। यश पंचाल, काम ऐसा करो कि दोनों टीम <laughs> काम ऐसा करो कि दोनों टीमें मिलके गालियां दें। अरे भाई ये अफवाह कौन फैला रहा है? ये अफवाह कौन फैला रहा है कि हार्दिक को लंबा डाल रखा है वहां पे अंबानियों ने, आकाश अंबानी ने, है? एक तरफ मार्क बाउचर को लेटा रखा है, दूसरी तरफ मेरे पांडु को। ओ भाई यार, ये आईपीएल नहीं है, ये इन्होंने ना आ बैल हमें मारो, हमें लेटा लेटा के मारो बोला इन्होंने। अरे यार भाई यार थक गया यार भाई। लॉर्ड सेवेंथ एफएफ, क्या लगता है इस बार कौन सी टीम जीतेगी भाई? लव you भाई। इसका कुछ नहीं पता, स्वाद बहुत आ रहा है। सारी टीमें देखो, ऐसे तो मुंबई भी जीतने के लायक है, लेकिन मुंबई को मरवाएगा इसका घमंड। ये बिना मतलब का जो सस्ता धोनी घूम रहा है ना बनके, इसको ये वाला ये ये वाला इसको वहम, इसको ये वाला वहम निकालना पड़ेगा। और मैं बता दूं, मैं बता दूं, अगर इसको ये वाला वहम आज भी दूर नहीं ना हुआ, <laughs> ये ये नहीं हो सकता फिर दूर आगे भी। मेरे को अभी तक उस बात पे हंसी आ रही है, भैया ये सीएसके गया था कप्तानी मांगने, वहां सीएसके वालों ने कहा विसल फोड़ू चल भाग फोड़ू। प्रतीक यादव भाई रोहित को इधर उधर भागता देख के बुरा लगा। अरे यार आखिरी में तो मजा आया ना, तुम एंड रिजल्ट देखो, तुम एंड रिजल्ट देखो तुम। आ, कपिल शर्मा भाई डीसी लवर हूं, पर आज तो हार्दिक को हारता देख के सुकून मिला। रोहित और शुभमन को देख अच्छा लगा। Credit behind Hardik was Ashish Nehra. ये कुछ मैचों में और प्रूफ हो जाएगा, ठीक है। और रही बात, हाँ रोहित और शुभमन को देख के तो बिल्कुल अच्छा लगा भाई, उनकी परफॉर्मेंस चाहिए थी, शुभमन को जीत चाहिए थी और रोहित को परफॉर्मेंस चाहिए थी। करण करे एबीडी साथ आज एक आवर स्पेंड किया, रील एडिट कर दो प्लीज। एबीडी के साथ आज रील एडिट, समझा नहीं मैं भाई। वरद वरद शांत भाई धोनी के लिए दो शब्द शाउट आउट दे दो, Yash and Varad. Yash and Varad बहुत बहुत थैंक यू भाई, तुम इतनी देर से इंतजार कर रहे थे, thank you so much. Dhoni भाई के लिए दो शब्द, दो शब्द नहीं भाई, उस इंसान के लिए दो घंटे कम हैं। बहुत ही महान आदमी, कभी भी अपने आप को चमकाने के लिए आगे नहीं रखता है। मलाई नोच लूं, मेरी फोटो छप जाए, it's okay to be unique हो जाऊं, नहीं। world cup भी जीता, ट्रॉफी पकड़ी, ले लो बेटा ये अरे बीसीसीआई कहाँ रखनी है वो देख लो, ये ले, हाँ ले लो, लो बच्चों, लो बच्चों, ये है धोनी। ये वो कैच पकड़ी थी ना, क्या था रिएक्शन? मैं दिखा क्यों नहीं रहा तुम लोगों को, मैं दिखाऊंगा। हम कौन सा गरीब हैं, हैं? ये ये ऐ, ऐ, ये ऐसे ये ये फोटो खींचेंगी। वो लड़का नमन है ना, नमन, उसने पकड़ी है कैच। वो भले ही आउट नहीं था या आउट था जो भी था, लेकिन वो होती है एफर्ट। मिलर ने पकड़ी है कैच GT से। रमनूर कह रहा है चलो पाजी बाय, ये दो दिनों में डबल हेडर ने पूरा थका दिया है। भाई थका नहीं दिया, मैं टूट गया हूं बिल्कुल। ये दिवाली वगैरह तो बच्चे मनाएंगे, बच्चे मनाते होते हैं। मैं तो भाई कल नहीं, मैं वीडियो बना के ही अपलोड करके सोऊंगा भाई। सुबह मेरे से उठा नहीं जाएगा, मैं पूरा टूट चुका हूं, दो दिन हो गए। अब कल बारह बजे तक उठ नहीं पाऊंगा। गुड नाइट। हाँ भाई, नहीं नहीं, मैं तो वीडियो बना के ही सोऊंगा। हाँ अभी थोड़ी देर बस एक घंटा लेटूंगा, एक घंटा रेस्ट करके फिर। हाँ ट्विटर वगैरह कल ही जाएंगे भाई, आज तो नहीं जा पाएंगे, आज नहीं जा पाएंगे, लेट हो गए भाई, ऑलरेडी ढाई घंटे का क्रॉस कर चुके हैं। मैं कोई भी काम फॉर्मेलिटी के लिए नहीं करता हूँ, जाना है तो फिर वहां आधा घंटा लगेगा, अब नहीं जाएंगे। आर्यन कह रहा है कल चलेंगे, कोई नहीं, कल एक मैच है, कल कल जा सकते हैं अपन, और मैं सुबह वीडियो भी लेके आऊंगा ना। आ, आर्यन लिखा कुछ नहीं, थैंक यू भाई। Sparrow, first of all big fan, Rohit की बैटिंग बट छपरू, छपरू तो छपरू है ना। हाँ भाई अभी सुपर चैट रोक लो प्लीज, मेरी रिक्वेस्ट है। आर्यन कह रहा है अभी हार्दिक को भी तो इन, इंडिया रोहित के अंडर खेलना है, तो रोहित ये वाली हरकतें थोड़ी ना करता है, ये वाली हरकतें थोड़ी ना करता है रोहित। रोहित कप्तान है, रोहित मलाई नोचने के लिए थोड़ी ना, फोटो खिंचाने के लिए थोड़ी ना हरकतें करता है। और खेलेगा तो क्या ना खेले, हार्दिक ना खेले, रोहित अपना जुगाड़ करके बैठा है, ये बता दूं मैं। आज हार्दिक पांड्या कप्तान है ना, रोहित और bumrah की परफॉर्मेंस निकाल दे, पता लग जाएगा, और पता लग गया है औकात का। इंडिया स्पोर्ट्स न्यूज, भैया आज आपको पहली बार देख रहा हूं, सच बोल सच बोलूं दो घंटे हो गया, छोड़ने का मन नहीं कर रहा, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो और हम लोग आपको देखकर ही इंस्पायर हो रहे हैं। अरे थैंक यू भाई, तुम पहली बार आए हो और पहली बार में इतना कुछ तुमने मेरे को बोल दिया, थैंक यू भाई, thank you, thank you so much. नहीं सच्चाई तो यह है, मेरी फटी पड़ी है, मैं थक चुका हूं, लेकिन फिर भी लगा हुआ हूं, इसलिए बोल रहा हूं। मैं पहला यूट्यूबर हूं जो सुपर चैट के लिए भी मना करना पड़ता है, तो तुम लोग इतने जबरदस्त तरीके से भाई रिस्पॉन्ड करते हो, आ, क्या बताऊं मैं। मर्चेंट भाई रोक लो प्लीज, मेरी रिक्वेस्ट है, मेरी रिक्वेस्ट है, प्लीज रोक लो। ये लास्ट मैसेज है भाई, रोक लो प्लीज, रोक लो। पता क्या लेट हो जाएगा, बहुत लेट हो जाएगा, दो बज गए हैं ऑलरेडी। हालांकि दो बजे भी हमारे पास दस हजार लोग हैं भाई, कोई बात नहीं। और मैं इधर से नॉर्मल मैसेज नहीं पढ़ पाया हूँ भाई, माफ़ी है। देखो आ, आप लोगों को भी वो करना पड़ेगा, आज मेरे साथ थोड़ा सा वो करना पड़ेगा, क्या होता है वो एडजस्ट करना पड़ेगा। बाकी कोई नहीं, मैं तो 365 डेज ऑलवेज तुम्हारे लिए बैठा हुआ हूँ, ठीक है। मर्चेंट भाई बस अब इसके बाद कोई मत करना भाई प्लीज, मेरी रिक्वेस्ट है भाई, रिक्वेस्ट है। Prince Kumar, next match Hyderabad में, where Rohit is god for fan. Next match Hyderabad, Hyderabad, अच्छा हैदराबाद, हाँ हाँ हैदराबाद में भी बहुत सपोर्ट मिल, अरे कहाँ नहीं मिलती है यार। देखो रोहित हो गया, bumrah हो गया, या आपका virat kohli, यार ये और भी हैं दो तीन लड़के, ये जहां जाएंगे मतलब इनके लिए तो अंधी फैन फॉलोइंग है ना, कहाँ नहीं है इनकी फैन फॉलोइंग। आदित्य जोशी, जोशी पाजी थैंक यू, लिखा कुछ नहीं है। कोबरा भाई मेरा एल मांगे इंटरेस्टिंग आईपीएल का कल, पंजाब जीत रहा है कायदे से। <laughs> ओ भाई भाई देखो सुनो, पंजाब तगड़ी टीम है आरसीबी के सामने। अब मेरे को ज्यादा कर, मतलब मेरे को कुरेदो मत, मैं सुबह वीडियो में बोलूंगा जो बोलूंगा, ठीक है। और आप गद्दारी ना करो, ये तो कहो जो जीते जीते, ऐसा ना कहो भाईजान की आरसीबी जीतेगा, दर्द हो रहा है। बाकी कल मैच बढ़िया होगा एकदम, इंतजार करो सुबह वाले वीडियो के लिए। कनौर केनवे ग्राउंड में एक कुत्ता आ गया था, हाँ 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 आ गया था, हार्दिक के पास ही आ गया था। तो स्टेडियम में हार्दिक हार्दिक चैंट करने लगे <laughs> हार्दिक चैंट करने लगे। ये तो बस ट्रेलर है चपरू, <laughs> तू आ वानखेड़े, हिटमैन फॉरएवर। यार वान वानखेड़े मैंने सुबह वाली वीडियो में दिखाया था ना, मैंने कहा यूं करके बैठे हुए हार्दिक के फैन की आ जा तू एक बारी। अनुज शर्मा, आ, नम नमकगियाल नमकगियाल भाई कह रहा है feeling very sad for Rohit. अरे नहीं क्यों सैड यार, बहुत अच्छा हुआ है। देव भाई कह रहा है भाई बैटिंग ऐप को प्रमोट कर रहे हो। भाई देखो सुनो, सिगरेट के ऊपर लिखा होता है ये सेहत के लिए हानिकारक होती है, जबरदस्ती मुंह में तो नहीं डालता कोई, नहीं डालता ना भाई। तू मैं तू हमारा स्पॉन्सर बन जा, मैं तेरे को तेरे को लग जाऊंगा प्रमोट करने, सीधी सी बात है मेरे भाई, समझ रहा है ना फंडा। रही बात भाई यूट्यूब वाले खुद ऐड देते हैं पैरी मैच का, तो लोग तो पता नहीं क्या क्या प्रमोट कर रहे हैं, यूट्यूब खुद प्रमोट कर रहा है। और रही बात जब इंडियन गवर्नमेंट को कोई तकलीफ होएगी, एडवाइजरी जारी होना अलग होता है, जब इंडियन गवर्नमेंट को कोई तकलीफ होएगी तो ये अपने आप ही बैन हो जाएगा अगर ये इनलीगल होगा तो। तो बिना मतलब के जेठ मलानी ना बने।
मुझे पूरा ज्ञान है क्या ठीक है क्या नहीं है। मैंने आज तक एक ही प्रमोशन गलत की है और वो मैंने दो घंटे के अंदर रिमूव कर दी थी, याद होगा, एक फोरा बैट करके था, बस वो गलत हो गई थी और वो मैंने बहुत आगे भी गुस्सा किया था अपनी उसको, वो मैंने कैंसिल कर दिया था। तो ज्यादा जेठ मलानी ना बने। दारू पीने से लोग मरते हैं, फेफड़े खराब होते हैं, कर दिया गवर्नमेंट ने बैन, और अगर नहीं किया, मैं तो ठेके पे जाके खड़ा नहीं हुआ कभी। तो मेरा कहने का मतलब एक है, हर चीज हर इंसान के लिए नहीं होती है। तू तो चालीस रुपए दे के हीरो बन रहा है, तू आजा हमें हमें स्पॉन्सर कर, तू हमें स्पॉन्सर कर, मैं छोड़ दूंगा इसको, अभी छोड़ दूंगा, आजा। नहीं कर पाएगा ना, इसलिए कह रहा हूं शांत बैठ। अनुज शर्मा, कल आरसीबी टॉप जाएगी क्या बोलते हो भाई लोगों टेबल पे? हाँ टॉप जाएगी, टोपला खिला नहीं रहे हैं, टॉप जाएगी। रमनूर सिंह, कोबरा बरो यार ऐसा ना कहो भाई, तुम आपस में बात मत करो बिल्कुल भी, तुम शुरू हो जाओगे अभी। हाँ कोबरा भाई ऐसा ना कहो यार आरसीबी ही जीत रहा है पंजाब है। ओ भाई देखो सुनो रमनूर, उनकी बॉलिंग अच्छी नहीं है, जीत पंजाब सकता है, हालांकि मैं तो इक्वालिटी के कारण कह रहा हूं, लेकिन जीत पंजाब सकता है यार। मोहम्मद रेहान कह रहा है भैया सत्तर मिलियन वालों को औकात दिखा दिया, हैशटैग लव। सत्तर नहीं सात। पंकज यादव, एमआई की हार का दुख नहीं है, Rohit love you, Rohi love you. भाई तुम लोगों ने मेरे से मांगा था रोहित के रन, bumrah की विकेटें और छपरू की हार, और इस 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 तरीके से हार, ये तो मैंने भी सोचा नहीं था भाई लोगों, ये तो मैंने भी सोचा नहीं था। हाँ जी, मर्चेंट भाई कह रहे हैं और हमारी तबीयत तो आप अच्छी कर देते हो लेकिन अपनी तबीयत भाई thank you thank you thank you thank you कि पांच मिनट में पांच के सब कब हो गए, आज हो गए, कांग्रेट्स। हाँ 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 हाँ, कल ही बोला था ये, कल ही मुंह से निकला था मेरे, हाँ आज ही बोला था शायद यार। हाँ क्रिक सर्च, वीके धोनी है फैंस, रोहित एंड ए बी है ब्रोज विद देम। हाँ बिल्कुल, हम तो ए बी हैं भाई, बिल्कुल बिल्कुल ए बी हैं, बिल्कुल ब्रो हैं। आर्यन का मैसेज हो गया था ना, हाँ आर्यन का हो गया। सागर पाजी कह रहे हैं ये सारी टीम्स जिन्ने ड्रामे कर लैन जीतेगा तो सीएसके ही। हाँ आ हुई गल, मैं ये एग्री कर जाऊंगा पाजी आपके साथ, वो सारी गल ठीक है, बट पाजी छपरी छपरी है।
कोबरा भाई अभी अभी एक याद आया, एक साइड पप्पी भैया एक साइड इरफान, इनका कुछ था ना लड़की का? हाँ हाँ था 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 इनका इनका था। उस लड़की ने इल्जाम लगाए थे लड़की का चक्कर, और आप कह रहे थे मेरे को तो ये इमेजिन करते ही हंसी आ रही है। अरे था इनका, था था इनका था कुछ। मर्चेंट कह रहा है भाई सो गया तीस मिनट के लिए और अभी देखा आप लाइव हो तो फिर सोचा कि ब्लैक कॉफी बना के लाइव देखता हूं, आप भी पी लो कॉफी भाई। क्या क्या टाइम कट रहा है सच में। <laughs> टाइम कट रहा है तेरा है। चलो भाई लोगों बाई कर दो यार, सच में आज लोग आज बाई कर दो, बहुत थकान हो गई है। ओ ओ भाई यार क्या दिन रहा है आज, मजा आ गया भाई यार। इस तरीके का मैच होगा मैंने सोचा नहीं था, कमाल का मैच हुआ। चलो बाय कर दो भाई लोगों। हाँ देखो कल बाल भी कटाने हैं, इतने बड़े बड़े हो गए हैं, कल कटिंग करानी है भाई मेरे को। कल मैं सोच रहा हूँ छपरियों वाला हेयर स्टाइल करा के हम, इंस्पायर्ड बाय श्री Hardik Pandya ji, वो वाला कराता हूँ। वो है ना एक गाना वायरल होता है ना हार्दिक का, छछुंदर के सर पे ना भाए चमेली, कुछ ऐसा था ना, कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, वो वाला हेयर स्टाइल सोच रहा हूँ करवाने की। ठीक है, जितने भी भाई लोग इधर नॉर्मल कमेंट कर रहे थे भाई आज तुम लोगों से सॉरी है क्योंकि आज मैं मैसेज नहीं पढ़ पाया हूँ, क्योंकि मैंने इतना पेस रखा है आज, इतना स्पीड से रखा है, फिर भी दो घंटे चालीस मिनट हो गए हैं और अभी एक घंटे का रेस्ट करना है और फिर सुबह के लिए वीडियो भी रेडी करना है, तो मैं बिना सोए हुए वीडियो रेडी करके सारा कुछ करके फिर सोऊंगा, और ताकि मैं दोबारा मतलब उठ उठूँ ना, मतलब उठूँ ना इन द सेंस कि लंबा सो जाऊँ फिर। ठीक है, चलो थैंक यू भाई लोगों, बाय कर दो सारे भाई लोग, बाय करो। हमने इस लाइव में कितने सब्सक्राइबर हमारे साथ जुड़े हैं, कितने नए भाई लोग जुड़े हैं हमारे साथ, कितने नए भाई लोग जुड़े हैं, हम लोग कितने थे, हम लोग कितने थे? नहीं मेरे पास रिकॉर्ड नहीं है। आई थिंक हम लोग 43 थे, 43 थे हम लोग, हाँ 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 43 थे हम, 43 थे, 55 कितने हो गए? 12,000 भाई लोग जुड़े हैं हमारे साथ, 12,000, अप्रिशिएट, 12,000 लोग, 12,000 भाई लोग जुड़े हैं। चलो जी देव भैया जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री राम दे भैया, जय श्री राम। चलो जी, जय श्री राम। हाँ बारह हजार लोग जुड़े हैं, बारह हजार, एक बारह सौ लिख रहा है। <laughs> चलो जी, हैप्पी होली भाई लोगों, सब भाइयों को सेफ होली मनाओ। मैं वो ज्ञान नहीं दूंगा पानी बचाओ, ये बचाओ, वो बचाओ, नहीं। त्योहार है, त्योहार को मनाओ, आराम से मनाओ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सेफ इन द सेंस कि आंखों में मत घुसवा लेना सारा रंग, हाँ अपना वो सारा चीज़ ध्यान रखना, बाकी तुमने टेंशन नहीं लेनी है। बाकी एम आई जलील हुआ है, मज़ा आ गया है, मौज आ गई है। और ये वीडियो सुबह आई थिंक पाँच लाख व्यूज़ पे जानी चाहिए, ऐसा मेरा मानना है, ठीक है। बाकी तो तुम लोगों को पता ही है कि क्या होगा क्या नहीं। चलिए जी, thank you so much, thank you so much, good bye. कल मिलते हैं भाई लोग।
श्री श्री एक सौ।
अरे एक सेकंड भाई, एक सेकंड, हमने तो दूसरे वाला इंट्रो लगा रखा था, लो हम दोबारा चलाते हैं अपने वाला intro. Thank you so much, good bye भाई लोगों, गुड बाय।
क्या देख रहा है भाई? वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, खींच के रखो मीटर, ढील मत दिया करो।
ये हार गया छपरी, औकात पता लग गई रोहित के आउट होते ही।
मैं नहीं मानता।
आज तो मेरे को समझ ही नहीं आ रहा गाना कौन सा लगाऊं। ऐसी फाड़ी है भाई, टेलरों ने पूरे हिंदुस्तान में मना कर दिया, हम नहीं सिल पाएंगे। ये महेंद्र सिंह धोनी बनने गया था, bumrah की परफॉर्मेंस डन वही चाहिए थी, रोहित की परफॉर्मेंस डन वही चाहिए थी, और मुंबई इंडियंस की हार चाहिए थी। अब बताओ तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ है कि नहीं है। लाइक करो, सब्सक्राइब करो, मीटर खींच के रखो, ढील नहीं देनी है। आ जाओ फटाफट भाई लोगों।